हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का Chai aur Code में। अगर आ गए हैं सभी अभी तक तो फटाफट कमेंट्स में अपनी अटेंडेंस छोड़ते जाइए कि हाँ जी हम भी आ गए हैं। जब भी आए हैं, लेट आए हैं, जल्दी आए हैं, किस मंथ में आए हैं, किस ईयर में आए हैं, छोड़ते जाइएगा कमेंट सेक्शन में, पता तो लगे कि लोग बाग कब, किस महीने में, किस तारीख को, किस ईयर में इस वीडियो को देख रहे हैं। ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। ये वीडियो है हमारा Redux के बारे में। अब देखिए, Redux की एक्चुअली में नॉलेज लेने के लिए Redux की जर्नी को समझना भी ज़रूरी है, उसके इम्प्लीमेंटेशन को भी समझना ज़रूरी है। थोड़ी सी हिस्ट्री तो हम हर बार ही टच करते हैं, पता है इसलिए टच करते हैं, तो हिस्ट्री के बारे में भी जानेंगे। उससे पहले एक इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं। देखिए, react के अंदर आपने देखा होगा अभी तक हम सारा काम फंक्शनल की तरह से कर रहे हैं, जो भी कंपोनेंट बना रहे हैं एक फंक्शन बना के एक्सपोर्ट कर दे रहे हैं। लेकिन react के अंदर कुछ काम क्लासेस बेस पे भी होते हैं, क्लास बेस कंपोनेंट पे भी बनते हैं। हालांकि ट्विटर पे अगर आप कभी स्क्रीनशॉट भी लगा देंगे कि ये मेरे क्लास बेस्ड कंपोनेंट्स है, काफ़ी लोग अभी भी आपको कहेंगे अरे ये क्या कर दिया, बहुत ही बेकार है, क्योंकि ज़्यादातर लोग अब उसको डेप्रिकेट करना ही चाहते हैं। ऑलमोस्ट मुझे तो नहीं पता कोई ऑर्गेनाइजेशन जो बची है जो कहती है कि अभी भी नहीं हम तो क्लास बेस ही यूज़ करते हैं। ऑलमोस्ट सब ही माइग्रेट हो गए। कुछ एक जो बची हुई है, आ, ये मान लो एक दो परसेंट, वो भी चाह रही है कि कोई अच्छे इंजीनियर्स बुला के जिनको फंक्शनल कंपोनेंट की अच्छी नॉलेज है हम ट्रांजिशन कर जाएँ। तो ये है सिचुएशन। लेकिन आ, इनके बारे में नॉलेज लेना, हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं है इसके अंदर, लेकिन इनको प्रायोरिटी पे नहीं रख सकते। अभी जो हमारा कोर्स है, जो मैंने पूरा स्ट्रक्चर किया, उसको ख़त्म कर लेना ज़रूरी है। उसके बाद हम ऑप्शनल बोनसेस में उनके बारे में पढ़ सकते हैं क्योंकि वो स्किपेबल टॉपिक है। आपको है वो नॉलेज अच्छी बात है, नहीं है तो भी कोई पूछने नहीं वाला। तो एक क्लास बेस्ड कंपोनेंट उनमें से एक है, और एक क्लासिक Redux कैसे काम करता है ये भी उसमें से एक टॉपिक है। आज की डेट में जो Redux है वो थोड़ा मॉडर्नाइज Redux है, जिसको हम Redux toolkit बोलते हैं, आरटीके भी नाम है इसका। लेकिन ये इवेंचुअल अपग्रेडेशन है Redux का। ये मैं भी आपको बताऊंगा किस तरह से काम करता है। ये भी ऑलमोस्ट सिमिलर टू react है, बट इसकी भी बड़ी इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है, अच्छी स्टोरी है जो आपको पता होनी चाहिए, तो वो भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि कैसे हमारे जो अभी तक के वीडियोस आए हैं, क्योंकि ये कोर्स बड़ा स्ट्रक्चर्ड कोर्स है। ये ऐसा नहीं है कि यूट्यूब पे कुछ भी रैंडम है और जो लोग कहते हैं कि नहीं यूट्यूब पे स्ट्रक्चर्ड मटीरियल, ये स्ट्रक्चर्ड ही है। Chai aur Code पूरा चैनल ही स्ट्रक्चर्ड है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि किस तरह से अभी तक हमने जो पढ़ा है कॉन्टेक्स्ट एपीआई वगैरह, ये आपको हेल्प करेगा Redux के बारे में जानने के लिए, और बड़ी ही आसानी से स्मूथली आप Redux toolkit पे ट्रांजिशन हो जाओगे। कोई भी प्रोजेक्ट Redux, Redux toolkit में आप बना पाओगे, इतनी गारंटी है, कॉन्फिडेंस होगा आपको। इनफैक्ट अगर आपको कॉन्टेक्स्ट एपीआई ज़्यादा अच्छे से समझ में नहीं आया तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि Redux toolkit का ये जो वीडियो है ये अति ही सिंपल है। हाँ जी, इसको सिंपल बनाने में बहुत टाइम लगा है, बहुत महीनों गए हैं, लेकिन ये एक्चुअली में बहुत सिंपल है। इस वीडियो के थ्रू हम समझेंगे, ठीक है। तो पहले हम आते हैं आ, हमारी स्क्रीन के पास आते हैं तो जैसे ही आप रीडक्स सर्च करेंगे ना तो आपको ये वेबसाइट मिल जाएगी redux dash toolkit dot J S dot org. हाँ जी, काफ़ी डॉट्स हैं इसके अंदर, बट यहाँ पे कुछ नहीं, आ, बस मैंने गूगल पे सर्च करा है और ये देखिए आपके सामने ही देखा है, Redux tool kit search करा और मैं यहाँ पे आ गया। अच्छा जी, ये तो हो गया Redux tool kit. Redux search करूँ तो कहाँ पे जाऊँगा, तो आप देखेंगे आपको मिलता है Redux J S dot org. तो आप चल जाते हैं रीडक्स की ओरिजिनल वेबसाइट पे। इनफैक्ट टूल किट पे भी जब आते हैं तो एकदम बॉटम पे आपको मिलता है रीडक्स और Redux react Redux. तो सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है हमारे पास समझने के लिए, वो सबसे पहली बात तो ये है कि एक्चुअली में जिस तरह से हमने देखा था कि हमारे पास react है एक तो, और एक चीज़ हमारे पास क्या है वो है react डॉम। तो इसी तरह से हमने देखा था कि react अपने आप में एक अलग लाइब्रेरी है और react डॉम अपने आप में एक अलग लाइब्रेरी है। और react को अगर ब्राउज़र पे काम कराना है तो हमारे पास react डॉम है, और अगर आपको मोबाइल पे कराना है तो नेटिव है। इसी तरह से गेम डेवलपमेंट वगैरह सबके लिए अलग अलग है। रीडक्स की भी कहानी कुछ इस तरह से ही है कि हमारा जो रीडक्स है वो अपने आप में एक इंडिपेंडेंट स्टेट मैनेजमेंट लाइब्रेरी है। स्टेट मैनेजमेंट क्या है वो हम दोबारा से इस वीडियो में समझेंगे, ताकि इनकेस किसी का मिस हो गया तो रिवीजन हो जाए, है कि नहीं। और रीडक्स को अगर आपको जिस भी फ्रेमवर्क में इंप्लीमेंट करना हो उसका इसका आ, सगा भाई मिल जाता है, इसको एक तरह से ये कह सकते हैं। तो आपको इस तरह से मिलेगा कि वहाँ पे भी आपको react Redux मिल जाएगा। तो उसी तरह से रीडक्स को आप कहीं पे भी इंप्लीमेंट कर सकते हो react को उसके साथ में। बट जैसे कि हमें react को काम में लेने के लिए react भी चाहिए होती है और react डॉम भी चाहिए होता है, उसी तरह से अगर रीडक्स को आपको react में यूज़ करना है तो रीडक्स तो चाहिएगा चाहिएगा, वो तो कोर लाइब्रेरी है, लेकिन उसका जो एक ब्रिज बनता है ताकि आप उसको react में यूज़ कर पाओ, उसके लिए हमारे पास react Redux होता है। ठीक है, देखा इतना कुछ डिफिकल्ट था नहीं, इतना जितना लोग हवा बना देते हैं कि ठीक है अब हमें पता है कि हाँ रीडक्स अपने आप में इंडिपेंडेंट लाइब्रेरी है, उसको कनेक्शन देने के लिए react के साथ react Redux मिल जाता है। बस इतनी तो कहानी थी, कुछ ज़्यादा कॉम्प्लेक्स था क्या? नहीं था। ठीक है, अब आते हैं हमारी रीडक्स लाइब्रेरी पे। ये है हमारी कोर रीडक्स लाइब्रेरी और ये है हमारी Redux tool kit. तो दोनों में अंतर क्या है, क्यों हम react Redux के बारे में देखें और क्यों टूल किट के बारे में देखें, तो इसके पीछे ना कहानी समझनी पड़ेगी। कहानी एक्चुअली में स्टार्ट कहाँ से होती है? कहानी कुछ यहीं से स्टार्ट होती है। अब देखिए ये हमारा सबसे आउटर कंपोनेंट है, उसके अंदर हमने एक और कंपोनेंट करा, डैशबोर्ड मान लीजिए, डैशबोर्ड का लेफ्ट साइड मान लीजिए, इसको राइट हैंड साइड मान लीजिए, जो भी आपको मानना है मान लीजिए। अब प्रॉब्लम क्या हो रही थी कि जब भी हमें प्रॉप पास करना था तो हमारी प्रॉप की प्रॉब्लम अभी भी वही थी कि इसके अंदर अगर मुझे पास करना है आउटर से इनर के अंदर, तो कोई खास ज़रिया था नहीं मेरे पास में। इससे इसके अंदर पास करना था, इससे इसके अंदर पास करना था और इससे इसके अंदर पास करना था, तब इसको वो प्रॉप वैल्यू या प्रॉपर्टी वैल्यू मिलती थी। यही हमारी प्रॉब्लम थी। अब कॉन्टेक्स्ट एपीआई में हमने क्या देखा कि भाई एक काम करो, सारी चीज़ें एक सेंटर में स्टोर कर लो, जिसको भी जब चाहिए वो एक हुक से ले लो। तो हम यूज़ नाम से एक हुक बना लेते थे और उसकी वैल्यू ले लेते थे कि हमें कॉन्टेक्स्ट यूज़ करना है और प्रोवाइडर से रैप कर देते थे। कुछ इसी तरह की कहानी थी।
अब ये जो प्रॉब्लम है ना, जो यूज़ कॉन्टेक्स्ट वगैरह या कॉन्टेक्स्ट एपीआई को हम यूज़ करते हैं, ये कहानी एक्चुअली में इतनी पुरानी है कि कॉन्टेक्स्ट एपीआई तो बहुत बाद में आया, उससे पहले काफ़ी कुछ डेवलपमेंट हो गया था। अब क्या क्या डेवलपमेंट हुआ था वो भी हम जान लेते हैं। तो देखिए ये जो डेवलपमेंट है ना, ये काफ़ी दिनों से चल रहा था और Redux तो एक्चुअली में काफ़ी बाद में आया। पहले इससे भी पहले एक था फ्लक्स। हाँ जी, अब यहीं पे मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ। देखिए फ्लक्स जो था वो आर्किटेक्चर फेसबुक ने डिज़ाइन करा था, क्योंकि स्टेट मैनेजमेंट की प्रॉब्लम उनको भी आ रही थी कि कहाँ पे कंपोनेंट के अंदर प्रॉप पास करें, कहाँ नहीं करें, कई कंपोनेंट में एक्स्ट्रा प्रॉप पास हो रहे हैं जिनकी ज़रूरत ही नहीं है, तो प्रॉब्लम वहाँ पे भी थी। अब जो लोग कहते हैं कि देखिए आपको Redux पता होना चाहिए, Redux में कोर में भी काम होना चाहिए, मैं कहता हूँ क्यों Redux में काम होना चाहिए, फ्लक्स भी तो पता होना चाहिए, क्योंकि ये सब डिराइव तो फ्लक्स से ही हो रहे हैं। लेकिन ये सही बात नहीं है। जस्ट because किसी ने कुछ कह दिया उसके पीछे लॉजिक तो बताओ मुझे, कि लॉजिक बताओ मुझे कि क्यों पता होना चाहिए, क्योंकि वो पुराना है, पुराना तो फ्लक्स भी है, तो फ्लक्स भी पढ़ो ना पहले। लेकिन ऐसा नहीं होता, क्योंकि आज की डेट में जो डेवलपर तैयार हो रहा है उसको एक बेसिक नॉलेज होना चाहिए पुराने वर्जन का, हल्का सा आइडिया कि हाँ ऐसा भी होता है, ताकि वो लेगेसी सिस्टम्स को सपोर्ट कर पाए। लेकिन क्योंकि आप आज सीख रहे हो और आज से छः महीने बाद आप नौकरी के लिए जाओगे या फिर एक साल बाद आप जाओगे, तो तब तक तो वो फुल फ्लेजेड मार्केट में होगा, तो बेस्ट से बेस्ट पढ़ना ही ज़्यादा बेटर है। तो इसीलिए जब लोग कहते हैं कि Redux toolkit नहीं, आप कोर Redux पढ़ो, अरे भाई कोर Redux क्यों पढ़ना, आप फ्लक्स पढ़ो ना, फ्लक्स के अंदर है। ठीक है, तो चलिए वापस से आते हैं हमारी चर्चा पे। तो सबसे पहले आर्किटेक्चर जो डिज़ाइन हुआ फेसबुक के अंदर, उसका नाम था फ्लक्स। अब फ्लक्स की मेन कहानी क्या थी कि देखिए एक तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी स्टेट मैनेजमेंट, ठीक है, एक सेंट्रल स्टोर होना चाहिए, जैसा कि हमने यहाँ पे भी देखा कि एक सेंट्रल स्टोर होना चाहिए, सारा डेटा मैं यहीं से ले लूँ ग्लोबल वेरिएबल तरह से, ठीक है, ये काम यहाँ पे भी होता था। लेकिन इसके अंदर एक और जो काम होता था वो बड़ा ही अच्छा काम था एक्चुअली में, वो था हमारा डेटा फ्लो का। क्योंकि अभी तक पता है क्या है, जब भी हम कॉन्टेक्स्ट एपीआई यूज़ करते हैं उसमें भी डेटा फ्लो इतना स्ट्रांग नहीं है जितना Redux में है। डेटा फ्लो से मेरा मतलब ये है, डेटा फ्लो का काम ये होता है कि डेटा एक ही तरह से स्टोर के अंदर जाए और अपडेट हो जाए, और जब भी मैं वैल्यू लूँ तो स्टोर से इस तरह से वैल्यू लूँ। तो किस तरह से वैल्यूज़ अपडेट होगी और किस तरह से मैं वैल्यूज़ को यूज़ करूँगा, इसका एक स्ट्रक्चर होना चाहिए, इसका एक मैकेनिज्म होना चाहिए, वरना क्या होगा, प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि आपने देखा था हमने जब यूज़ कॉन्टेक्स्ट यूज़ किया था तो जो भी एरे के अंदर वैल्यूज़ थी हम पहले उसको स्प्रेड कर रहे थे, क्योंकि मुझे पुरानी वैल्यूज़ खोनी नहीं थी। अगर मैं भूल जाऊँ उसको तो ऑब्वियसली बात है सारी वैल्यूज़ आप ओवरराइट कर दोगे। तो कोई ना कोई स्ट्रक्चर होना चाहिए जिसमें ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली मैनेज हो कि मैं बस एरे के अंदर वैल्यूज़ डाल रहा हूँ या नया एरे क्रिएट कर रहा हूँ तो अपने आप नया वैल्यू मेरे को मिल जाए, मेरे को ना चिंता करनी पड़े कि उसकी स्टेट को स्प्रेड करो, पुरानी वैल्यूज़ लो, उसको छेड़ो मत, उसको, ये सब काम काफ़ी दिक्कत वाला है। तो इसलिए फ्लक्स के अंदर क्या है, डेटा फ्लो पे काफ़ी ध्यान गया। अब फ्लक्स का जो डेटा फ्लो था ना, ये भी इतना अच्छा नहीं था क्योंकि नया नया लाइब्रेरी बनी है, तो इसलिए क्या है, फ्लक्स से इंस्पायर होके हमारे पास एक्चुअली में अराउंड एग्जैक्ट मुझे सन तो याद नहीं है, बट तकरीबन 2015 के आसपास ही मान लो, एक बड़ी अच्छी कॉन्फ्रेंस हुई थी react के उसमें। और इसमें एक्चुअली में सबसे ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिली थी हमारे डे डैन एबरमॉव को। उनके साथ में एंड्रू भी थे, एंड्रू क्लार्क्स या एंड्रू क्लर्क, मुझे याद नहीं, एंड्रू नाम था इतना मुझे याद है। बड़ी अच्छी उनकी कॉन्फ्रेंस है, अगर आप यूट्यूब वगैरह पे देखोगे तो वो टॉक है उनकी अभी भी। तो वहाँ पे उन्होंने पहली बार Redux को इंट्रोड्यूस किया, जो कि एक बेटर वर्जन था फ्लक्स का। हालांकि इतना ज़्यादा नहीं था, बट ये सारी चीज़ वहाँ पे ही कुछ टर्म्स आई, जैसे सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ होना चाहिए, मतलब एक ही स्टोर होना चाहिए, स्टेट को सिर्फ रीड ओनली होना चाहिए। यहाँ पे एक लाइन बड़ी फेमस हुई थी Redux के अंदर, काफ़ी था। उस लाइन को बोलते थे कि you should never modify your state और you should not never mutate your state. तो ये ये कॉन्सेप्ट उन्होंने ही दिया था। और चेंजेस जो भी होने चाहिए स्टोर में वो फंक्शंस के थ्रू ही होने चाहिए, डायरेक्टली कोई भी चेंजेस नहीं होना चाहिए। तो changes should be made as pure functions, या जिनको हम रिड्यूसर्स बोलते हैं कि रिड्यूसर्स के थ्रू ही चेंजेस होने चाहिए और चेंजेस नहीं होने चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी ने भी फंक्शन को लिया उसमें वैल्यू ओवरराइट कर दी, तो वो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है कि आपने फंक्शन का रेफरेंस लिया, आपने कुछ भी फंक्शनैलिटी उसके अंदर डाल दी, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। फंक्शनैलिटी रिड्यूसर्स के थ्रू ही जानी चाहिए। ये आपको आगे जाके बहुत ही अच्छा सपोर्ट देगा। उसके अलावा हमारा जितना भी काम है ना, सब एक प्रॉपर मैकेनिज्म से होना चाहिए। इसकी शुरुआत एक्चुअली में Redux के अंदर हो गई थी कि इसी तरह से हम काम करेंगे। अब Redux जब आया ना तो लोगों ने अप्रिशिएट बहुत करा, क्योंकि जितनी भी javascript लाइब्रेरीज थी उनके साथ में Redux काफ़ी अच्छे से स्टिकअप हो रहा था। और Redux सिर्फ react की प्रोपराइटरी नहीं थी, जो कि अक्सर लोग कोर्स पढ़ते टाइम या पढ़ाते टाइम बोलते हैं कि react और Redux तो होता है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। Redux इंडिपेंडेंट लाइब्रेरी है, ये व्यू के साथ भी चलती है, react के साथ भी चलती है, और और किसी javascript फ्रेमवर्क या लाइब्रेरी में लगाना चाहो वहाँ पे भी लग जाती है। इसीलिए यहाँ पे एक्चुअली में इस तरह से बोला जाता है कि a predictable state container for JS app, ना कि react ऐप्स। वेबसाइट पे लिख रखा है भाई, मैं अपने मन से थोड़ी ना बता रहा हूँ कुछ भी। तो प्रिडिक्टेबल है, सेंट्रलाइज्ड है, डिबगेबल है, फ्लेक्सिबल है, काफ़ी कुछ है। अब इन्होंने react Redux भी निकाला, ऑफिशियल बाइंडिंग फॉर react, और इसके बाद अभी एक लेटेस्ट इन्होंने निकाला है जो कि Redux tool kit, the official opinionated batteries included tool kit for official development. अच्छा, ये तो सब ठीक है बात, लेकिन अब आते हैं मुद्दे पे कि ठीक है, फ्लक्स से समझ में आया, जर्नी स्टार्ट हुई, Redux से समझ में आया, लेकिन एक्चुअली में अब यहाँ से जाने का क्या मतलब था। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा था, Redux तो ठीक है चल रहा था, लेकिन कुछ एक दिक्कतें Redux में आ रही थी। स्पेशली जैसे एक Redux थंक नाम का एक कॉन्सेप्ट है, कुछ मिडलवेयर्स है जो आपको डिबगिंग में हेल्प करते हैं। इसके अलग टूल किट, मतलब आप क्रोम में जाके देखेंगे तो आपको क्रोम एडॉन्स भी मिल जाएंगे, और रखने भी चाहिए वो क्रोम एडॉन्स, क्रोम एक्सटेंशन, तो आपको यहाँ मिल जाएंगे Redux डेव टूल्स। तो इस पर आप जाएंगे, हाँ मैंने इंस्टॉल कर रखा है क्योंकि मैं बहुत काम करता ही रहता हूँ इस पर। तो ये Redux का डेव टूल्स आपको मिल जाता है, इसको रखना चाहिए। कैसे यूज़ करते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, बड़ा अच्छा टूल है ये। तो ये सारे जो काम थे ना एक्चुअली में, तो ये सारे के सारे काम Redux में इतनी अच्छी तरह से नहीं थे, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती थी। मेहनत मतलब सेटअप काफ़ी लगता था। आपने देखा हमने कॉन्टेक्स्ट एपीआई के अंदर भी सेटअप में थोड़ा सा टाइम बिताया हर बार, Redux में तो उससे तीन गुना चार गुना ज़्यादा ही टाइम लगता है। लेकिन फिर क्या हुआ, जब ये सारे काम होने लगे कि ठीक है मिडल वेयर्स आने लगे, रीडक्स थंक आया, रीडक्स सागा आया, जिनके कई साइड इफेक्ट्स भी थे, कई प्रॉब्लम्स भी थी उसमें। लेकिन उसके बाद उन्होंने कहा कि देखिए ऐसे तो काम नहीं चलेगा, रीडक्स अच्छा है, बहुत अच्छा है, लेकिन इसको और बेहतर बनाया जा सकता है। तो इसलिए फिर आया Redux tool kit. Redux tool kit क्या था, बैटरीज इंक्लूडेड, मतलब हज़ार सेटअप करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल सा फ्लो दे रहा हूँ और काफ़ी चीज़ें मैं खुद इंटरनली मैनेज करूँगा। जैसे कि अब क्या है, एब्स्ट्रैक्शन ज़्यादा है Redux toolkit के अंदर। इसके अंदर आपको क्या है, आपको स्टोर बनाने का बहुत ही ईजी तरीका मिलता है। पहले हाँ काफ़ी प्रॉब्लम होती थी, मतलब कॉन्फ़िगरेशन ज़्यादा थी, प्रॉब्लम तो क्या, वो कहीं ना कहीं कॉपी पेस्ट आपको स्निपेट में रखना पड़ता था और वहीं से आप हर बार लेते थे। हमने भी ऐसे ही किया है। लेकिन अब क्या है, यहाँ पे आपके बिल्ट इन मिडल वेयर्स है, आपका स्लाइसिंग, इन्होंने एक नया वर्ड इंट्रोड्यूस किया है कि आप रिड्यूसर्स को कैसे रखो, तो वो भी इन्होंने पूरा अच्छे तरह से डिफाइन कर रखा है। इनफैक्ट आपके कुछ है ना रीडक्स थंक टाइप के जो मिडल वेयर्स है वो इसमें ऑलरेडी इंक्लूडेड होते हैं, आपको कुछ नहीं करना होता। कैसे उनको काम में लेते हैं, क्या होता है, इन सब के बारे में अभी हम बाद में बात करेंगे। बट इतना तो समझ में आ गया कि रीडक्स की कहानी क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे एंड होती है आपकी रीडक्स की थ्योरेटिकल कहानी, हिस्ट्री जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ एक बार कमेंट्स में टाइम स्टैम्प रख दीजिएगा कि यहाँ पे हमारी हिस्ट्री लेसन खत्म हो गया है। हिस्ट्री लेसन वैसे मैं कभी बताता नहीं हूँ यूट्यूब वगैरह पे, बट मैंने नोटिस करा कि लाइव क्लासेस में स्टूडेंट्स को बहुत मज़ा आता है और hindi चैनल पे भी लोगों को बहुत मज़ा आ रहा है। आ रहा है ना मज़ा, तो मुझे बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। अगर नहीं आ रहा तो इस सेक्शंस को मैं हटा दिया करूँगा आगे वाले वीडियोस में से कि नहीं आपको हिस्ट्री जानने में इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है। अब आते हैं हमारे कुछ कॉन्सेप्ट में जो रीडक्स या Redux toolkit दोनों में ही आप देखोगे। सबसे पहला कॉन्सेप्ट है आपका स्टोर का। स्टोर क्या है? कुछ भी नहीं है, ये है आपका जहाँ से हम सारी की सारी चीज़ें सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ से ले लेते हैं। तो एक स्टोर बनाएंगे, ग्लोबल वेरिएबल टाइप से मान लो, और वहाँ से सब चीज़ें लेंगे। उसके बाद एक रिड्यूसर होता है। रिड्यूसर क्या होता है कि आपको स्टोर में कुछ भी चेंज करना है, कौन से स्टोर में चेंज करना है, क्योंकि ऑथ का स्टोर, प्रोडक्ट का स्टोर, अलग अलग स्टोर, मतलब स्टोर के अंदर मिनी स्टोर हो सकते हैं। स्टोर तो एक ही होता है, बट स्टोर के अंदर मिनी पोर्शंस हो सकते हैं एक तरह से। तो रिड्यूसर्स क्या कंट्रोल करेंगे, कैसे चीज़ों को अपडेट करेंगे, वो फंक्शनैलिटी वाला पार्ट रिड्यूसर्स के थ्रू ही जाता है। तो रिड्यूसर्स क्या होता है, ऑब्जेक्ट है सब, और कुछ नहीं है। अभी एक एग्जाम्पल लूंगा, उसके बाद आपको अरे वाह ये तो मैं खुद ही कर लूँगा। उसके बाद दो ही मेथड आपको पढ़ने हैं, एक है यूज सेलेक्टर, एक है यूज डिस्पैच। नाम से पता लग रहा है, सेलेक्टर जब कोई वैल्यू सेलेक्ट करनी है स्टोर में से, डिस्पैचर डिस्पैच करनी है, भेजनी है जब कोई वैल्यू मुझे भेजनी है, बस इतना सही काम है, ठीक है। तो अब हम बनाते हैं एक प्रोजेक्ट एक्चुअली में जो कि हमें ये सब करके देगा और सारा का सारा काम देगा। यहाँ पे एक्चुअली में मैं है ना ज़्यादा फोकस नहीं हूँ कि मेरा यूआई का लुक कैसा है, मुझे ज़्यादा फोकस है कि एक्चुअली में चीज़ अच्छे से चलनी चाहिए। तो मैं एक बार अपना ये प्रोजेक्ट ले आते हैं।
और मैंने एक एआई का भी वीडियो बनाया था, तो मैंने अब अपना ये इनेबल कर लिया है एक्सटेंशन, तो <laughs> आप भी कर लीजिएगा अगर है तो, नहीं है तो कोई बात नहीं। ठीक है, तो हम क्या करें, सबसे पहले एक प्रोजेक्ट बनाया नया वीट के थ्रू। अरे कुछ प्रोजेक्ट चल भी रहा है क्या हमारा? अरे ये तो काफ़ी टाइम से चल रहा है इसका मतलब। ठीक है, तो ये हमने ओपन करा और एक प्रोजेक्ट बनाते हैं, वही अपना N P M create Vite at the rate Vite at the rate latest. ठीक है जी, लेटेस्ट प्रोजेक्ट का नाम क्या रखें, Redux toolkit, यही रख लेते हैं नाम। वैसे तो टू डू है, ये भी टू डू भी रख लेते हैं। ठीक है, हाँ टू डू को भी कॉम्प्लेक्स बनाया जा सकता है। हाँ जी, टू डू बहुत कॉम्प्लेक्स बन सकता है, ऐसी बात नहीं है। React आ गया और ये javascript आ गया, C D Redux tool kit. वैसे तो मैंने बन भी इंस्टॉल करा है, अगर इन केस आपको पता हो तो। uh, तो मैं यहाँ पे बन इंस्टॉल लिखूँ या फिर मैं नोड इंस्टॉल लिखूँ, एक ही बात है अभी मेरे लिए। मैंने कॉन्फ़िगर इसको अच्छे से कर लिया है। uh, मैं आजकल थोड़ा सा बन के साथ खेल रहा हूँ, आपको भी खेलना है खेलिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। uh, तो आप नोड इंस्टॉल भी करेंगे तो भी एग्जैक्टली यही होगा और बन इंस्टॉल करेंगे तो भी यही होगा। uh, बस एक एक्स्ट्रा फाइल आ जाती है बन लॉक भी, और कुछ भी नहीं है फैंसी। अभी इसके बारे में हमें देखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अब Redux toolkit को यूज़ कैसे करें? हाँ जी, ये तो एक चिंताजनक बात है। एक बार इसको ओपन करते हैं और app dot G S x में जाते हैं। पहले तो हम क्या करें, सफाई करें। सफाई ज़रूरी है, है कि नहीं? स्वच्छ अभियान यहाँ पे भी चलाना पड़ेगा, तो इसको सबको सेलेक्ट करते हैं और इसको हम करते हैं सिंपल एक एच वन ही ले लेते हैं यहाँ पे, learn about Redux tool kit. ठीक है जी, सेव कर लिया और इसको रन करते हैं। तो एन पी एम से भी रन कर सकते हो, बन से भी कर सकते हो। एन पी एम से ही कर देता हूँ, N P M run dev, ताकि आपको ये ना लगे कि अरे आप तो बन ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, सब अपना चल रहा है बढ़िया। <laughs> ठीक है, Redux toolkit आ गया। अच्छा ठीक है, Redux toolkit तो आ गया, पर यूज़ कैसे करना है बता सकते हो? अरे डॉक्यूमेंटेशन से पढ़ना है और क्या बात है, और कहाँ से ही पढ़ेंगे। गेटिंग स्टार्टेड ट्यूटोरियल्स में नहीं जाना अभी, क्योंकि इसका ट्यूटोरियल थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, आपको कंफ्यूज कर सकता है, तो ये वाला वीडियो देखिएगा। तो ठीक है, इंस्टॉलेशन के अंदर बताया कि क्रिएट ए react ऐप। अब react ऐप देखिए, अब आप ऑफिशियल हो चुके हैं, react के अच्छे ज्ञाता हो चुके हैं, तो अब आप चिंता नहीं करेंगे इस बात की कि नेक्स्ट से बनाऊं, वीट से बनाऊं, पार्सर से बनाऊं, किससे बनाऊं, मैं बस बना लूँगा अपनी react की ऐप। अब मुझे बताओ करना क्या है। उसके बाद कहा है कि ठीक है ऐप ऐप बना लो, एग्जिस्टिंग ऐप में कैसे इंस्टॉल करना है। तो ये दो कमांड इसने दी है, N P M install Redux toolkit और N P M install React Redux. दो क्यों यूज़ करना पड़ेगा? क्योंकि आपने ध्यान से नहीं सुना। अगर ध्यान से सुना होता तो आप यहाँ पे जवाब लिख देते अब तक, है ना। तो कमेंट सेक्शन में लिखो दो लाइब्रेरीज क्यों यूज़ करनी पड़ेगी। ठीक है, तो मैं एक एक करके इनको कॉपी करते हैं, चलते हैं अपने बैक पे और इसको इंस्टॉल कर देते हैं। तो पहले तो अपना Redux toolkit, हाँ एन पी एम से करो, बंद से करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों इंटरचेंजेबल है।
ठीक है, एनवायरनमेंट ही तो है और क्या है। ठीक है, रन करके देख लेते हैं एक बार कि मामला ठीक है कि कुछ ब्रेक व्रेक कर दिया है अभी सही। ठीक है, मामला अभी तक तो ठीक है। चलिए, अब इसने क्या कहा है कि ठीक है, आपको स्टोर कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। देखिए इंक्लूडेड के अंदर ही मोस्टली काम लिख रखा है। एक स्टोर आपको कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, उसके बाद एक रिड्यूसर बनाना पड़ेगा, उसके अंदर आपको एक्शंस बनाने पड़ेंगे, स्लाइस बनाना पड़ेगा, फिर असिंक वगैरह आपको सेटअप करना है तो करिए, तो कर लीजिए। हाँ मुझे पता है थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, एक्चुअली में इतना भी कॉम्प्लेक्स नहीं है। मैं आपको इसको बेसिक्स से एक्चुअली मैं इसको सिंप्लीफाई करके दिखाता हूँ कि किस तरह से ये काम होता है। चलिए चलते हैं यहाँ पे। ओके, अब इसमें क्या है कि एक्चुअली में हम सब काम अपने इसी में करेंगे, सोर्स फोल्डर के अंदर ही। लेकिन देखिए स्टोर कहाँ पे रखा जाता है ये सब ओपिनिएटेड चीज़ें हैं। कुछ लोग कहेंगे अपने फोल्डर के यहीं पे रखो, कुछ लोग कहेंगे स्टोर के फोल्डर के अंदर रखो, कुछ लोग कहेंगे ऐप के अंदर रखो। टोटली आपकी चॉइस है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप स्टोर को कहाँ रख रहे हैं। मैं एक फोल्डर बनाता हूँ, इस फोल्डर का नाम ऐप रख देता हूँ और इसके अंदर अपना स्टोर बना देता हूँ। अब स्टोर कैसे बनाओगे? कुछ भी नहीं, सिंपल सा काम करो, स्टोर डॉट जे एस। ठीक है, ये बन गया है आपका स्टोर। तो स्टोर बन गया है तो काम हो गया? नहीं, स्टोर ऐसे नहीं बनता है। स्टोर बनाने का एक प्रोसेस है, आप चाहो तो नोट डाउन भी कर सकते हो। सबसे पहली जो चीज़ करनी है वो आपको कॉन्फ़िगर स्टोर लेके आना है, क्योंकि वही एक मेथड है जो कि इससे काम करता है। तो हम लेके आते हैं कॉन्फ़िगर स्टोर Redux toolkit से। अब ये देखिए कहाँ से आया है, ये आपका कोर Redux से आया है, ना कि react Redux से। ठीक है, अब स्टोर बन गया है, लेकिन ये प्रॉपरली तैयार नहीं है अभी यूज़ केस के लिए, बट फिर भी हम इस मेथड को यूज़ करते हुए एक वेरिएबल एक्सपोर्ट कर देते हैं। एक्सपोर्ट कॉन्स्ट स्टोर्स का नाम दे देते हैं। और स्टोर आएगा कहाँ से? हमारे कॉन्फ़िगर स्टोर से आएगा। ये हमारा स्टोर है, ये एक ऑब्जेक्ट ही लेता है अपने अंदर। मोस्ट ऑफ द चीज़ें यहाँ पे अपने आप में एक ऑब्जेक्ट ही लेगी। पर क्या ये पूरी तरह से रेडी है? नहीं, ये रेडी नहीं है अभी, इसलिए हम इसको सेव करके बस क्लोज कर देते हैं। ठीक है, दो लाइन का Code लिखा है, कुछ कॉम्प्लेक्स था अभी तक नहीं, बस एक स्टोर बना है। ठीक है, एक मेथड मिल गया नया, हमने उस मेथड से बना लिया। जैसे यूज स्टेट थे वगैरह थे, हमने वैसे ही बना लिया। ठीक है, तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं अभी तक। ठीक है, अच्छा, अब नेक्स्ट स्टेप क्या करना है? नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि आप बनाते हो अपने रिड्यूसर्स। ठीक है, यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो आपको ये कहा जाएगा कि आप अपना ये जो कॉन्फ़िगर स्टोर है, क्रिएट, ये कॉन्फ़िगर स्टोर तो हमने कर लिया है, अब आप बनाते हैं अपने रिड्यूसर। लेकिन Redux toolkit के अंदर जिस तरह से रिड्यूसर बनता है वो थोड़ा सा एक्चुअली में अलग है। कैसे अलग है? अ, हम इसको बोलते हैं एक्चुअली में स्लाइसेस। अब देखिए नाम में कुछ नहीं रखा है, आप उसको स्लाइस बोलिए कुछ भी बोलिए, बट हम थोड़ी सी उसकी नेमिंग कन्वेंशन Redux की ही यूज़ करेंगे, Redux toolkit की स्पेशली। तो फोल्डर बनाता हूँ एक नया, मैं इसको नाम दे देता हूँ फीचर या फिर फीचर्स दे देते हैं। अब फीचर्स के अंदर भी क्या है, अलग-अलग फीचर्स हो सकते हैं। लॉगिन फीचर हो सकता है, टू do feature हो सकता है, प्रोडक्ट फीचर हो सकता है, काफ़ी फीचर्स हो सकते हैं। अभी मैं क्या करता हूँ, एक टू do बना के देखते हैं हम बेसिकली, ताकि हमें एक्चुअली में अंदाज़ा तो हो। तो इसके अंदर भी एक फोल्डर बनाते हैं हम नया, जिसका नाम दे देते हैं हम टू do. आप कुछ भी नाम रख सकते हैं जो आपका मन करे।
और उसके बाद इसके अंदर एक फ़ाइल बनाता हूँ मैं। इस फ़ाइल का हम नाम रखते हैं टू डू और स्लाइस डॉट जे एस। अब देखिए इस फाइल के पीछे हमने स्लाइस जो लगाया है उसका कोई खास रोल है नहीं, इसको आप to do dot J S भी बोल सकते थे, बट क्योंकि नेमिंग कन्वेंशन है, सबको पता रहे कि आपने Redux toolkit use करा, बस इसलिए लिख रहे हैं, ठीक है। चलिए अच्छा, अब इसके अंदर कैसे यूज़ करते हैं, देखिए सिर्फ आपको एक ही मेथड चाहिए जो स्लाइस बना देगा, बट हम दो यूज़ करेंगे, उसके पीछे रीज़न भी आपको बताता हूँ। जो सबसे पहला मेथड है वो है क्रिएट स्लाइस। अब ये क्रिएट स्लाइस आएगा आपके पास from Redux J S tool kit. अब मेथड तो टेक्निकली एक ही चाहिए जिससे आपका काम हो जाएगा, बट क्योंकि मैं कुछ यूज़ करना चाह रहा हूँ, आपको अगर याद हो तो हमने जो आईडीज़ ली थी अपने टू डूज़ के अंदर वो वन टू थ्री ली थी पहले, तो उसके बाद लगा कि यार वन टू थ्री तो ठीक नहीं है, तो हमने सिंपली डेट यूज़ कर लिया था। हाँ जी, थोड़ी सी चाय चलती रहती है शायद बस है, ठीक है, आज ग्रीन टी चल रही है, ठीक है। क्रिएट स्लाइस, तो इसके लिए क्या है, रिडक्स को पता है कि देखिए ऐसा काम होता रहेगा, कुछ एरेज आते जाएंगे, कुछ वैल्यूज आते जाएगी, तो इसलिए आपको एक नैनो आईडी नाम से आ, एक मेथड प्रोवाइडेड होता है। ये क्या करता है, यूनिक आईडी जनरेट करता है। हाँ जी, लिटरली बस इसका इतना ही काम है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब दूसरी चीज़ क्या है, आपको पता है इसके अंदर सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है स्टोर के अंदर, इनिशियल स्टेट, कि स्टोर स्टार्टिंग में कैसा दिखेगा, एम्प्टी होगा, कोई वैल्यू होगी उसके अंदर, आप कहीं डेटाबेस से कुछ फेच करके वैल्यू डालोगे, कुछ ना कुछ तो करोगे ही। तो उसी के लिए सबसे पहले एक इनिशियल स्टेट बनाते हैं, तो हम उसका नाम दे देते हैं इनिशियल स्टेट। अब इनिशियल स्टेट आपको क्या रखनी है, टोटली आपके ऊपर है, एरे भी हो सकती है, ऑब्जेक्ट भी हो सकती है। मैं इनिशियल स्टेट क्या रखता हूँ, एक ऑब्जेक्ट रखता हूँ, क्योंकि इसके अंदर मल्टीपल चीज़ें आ सकती है। जैसे मैं पहला रखता हूँ यहाँ पे एक सिंपल अपना टू डूज नाम से मेरी स्टेट है। ये क्या है, कुछ भी नहीं है, एक एरे है और एरे के अंदर हमारे पास ऑब्जेक्ट्स होंगे। अब बाय डिफॉल्ट मैं एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे ऐड कर देता हूँ ताकि हमें थोड़ा सा आसानी रहे। आईडी उसकी वन रख देते हैं और टेक्स्ट वैल्यू जो है उसके अंदर हम सिंपली हेलो वर्ल्ड रख देते हैं, ठीक है। इतने में कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहो तो और वैल्यूज़ आपको लेनी है, कंप्लीटेड, फॉल्स वगैरह जो कुछ रखना है आप रखिए। अब ये है मेरा पहला टू do, but और भी प्रॉपर्टीज़ हो सकती है। हो सकता है आप ऑथेंटिकेशन टोकन रखना चाह रहे हैं और भी कुछ जो हम आगे रखेंगे, ऑब्वियसली बात है आगे जाके और कॉम्प्लेक्स ऐप आएगी, बट आपने देखा है कुछ है नहीं। अब अक्सर लोग क्या है इसको इतना कॉम्प्लेक्स बना देते हैं ना, तो उसमें प्रॉब्लम होती है। कॉम्प्लेक्स मत बनाइए, सिंपल सा ही देखिए कि एक ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट तो हमने javascript में बहुत खेले हैं ना, उसमें दिक्कत ही कहाँ है, ठीक है। अब हम आते हैं कि किस तरह से हम एक स्लाइस बनाएंगे। स्लाइस क्या है, ऑलमोस्ट एक रिड्यूसर का ही बड़ा वर्जन है और कुछ भी नहीं। अच्छा, रिड्यूसर क्या है, आ, कुछ भी नहीं, फंक्शनैलिटी है, हाँ जी, बस और कुछ है ही नहीं। तो हम क्या करते हैं, इसको एक्सपोर्ट भी कर लेते हैं क्योंकि इसको काम में लेना है हमें आगे जाके। तो हमने क्या करा, एक नाम से बनाया हमने टू do slice, ठीक है। अब टू do slice बनेगा कैसे, एक ही तो मेथड है और मेथड ही मैंने कौन से बताया, ये क्रिएट स्लाइस ही तो बताया जस्ट नैनो आईडी के अलावा। तो ये लीजिए क्रिएट स्लाइस।
ये लीजिए क्रिएट स्लाइस, ये क्या है, मेथड है, ठीक है जी, मेथड हो गया। इस मेथड के अंदर आएगा क्या, हाँ ज़्यादातर ऑब्जेक्ट्स ही आएंगे, तो ये लीजिए ऑब्जेक्ट आ गया बस, इसमें कोई घबराने वाली बात थी नहीं, कोई नहीं थी। अब क्या है, स्लाइसेस के नाम होते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है क्या नाम आप रखना चाहते हैं, बट जो भी नाम रखेंगे वो थोड़ा सोच समझ के रखिएगा, क्योंकि जब हम Redux toolkit use करेंगे क्रोम एक्सटेंशन का तो वहाँ पे यही नाम शो होगा, बस और कुछ इंपॉर्टेंस नहीं है। तो मैंने एक नेम प्रॉपर्टी दी, ये प्रॉपर्टी मेरे मन से नहीं बना रहा हूँ, ये एक्चुअली में Redux toolkit में है, यही प्रॉपर्टी का नाम होता है, ठीक है। तो इसका नाम मैंने रख दिया टू do. अब क्योंकि स्ट्रिंग है तो आपको भी अब तो पता लग रहा है कि अच्छा स्ट्रिंग है, नेम इंपॉर्टेंट है प्रॉपर्टी, बट स्ट्रिंग तो टू do हो, हितेश हो, सुपरमैन हो, चाय हो, क्या फ़र्क पड़ता है। जो सेकंड चीज़ आप देते हो इस स्लाइस के अंदर, हर स्लाइस का एक इनिशियल स्टेट होता है। तो हाँ मल्टीपल स्लाइसेस भी बनती है, बट ये हर स्लाइस का इनिशियल स्टेट होता है। अब कुछ लोग क्या करते हैं, इनिशियल स्टेट यहाँ पे लिखने की बजाय इसको इनिशियल स्टेट नाम दे देते हैं और कोलन लगा के ये वैल्यूज़ यहीं लिख देते हैं। आपके ऊपर है, यहाँ लिखना में कंफर्टेबल है, यहाँ लिख दीजिए। मुझे ज़्यादा पसंद है कि मैं इसको अलग से डिक्लेयर करूँ तो ज़्यादा बेहतर होता है, ठीक है, वो हमने कर लिया। अच्छा, अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है जिसके लिए ही हमारा एक्चुअली में स्टोर अभी तक इनकम्प्लीट है, वो है हमारे रिड्यूसर्स। तो पहले रिड्यूसर्स किसी और तरह से बनाए जाते थे, अब बहुत आसान है। अब यहीं पे हम रिड्यूसर्स लिखते हैं। क्या है, प्रॉपर्टी तो है, तो ये लीजिए कॉलन और ये लीजिए, ये बन गया आपका रिड्यूसर, बस इतना ही काम है। अच्छा, इंपॉर्टेंट बात यह कि रिड्यूसर में आता क्या है, ऑब्जेक्ट है, अच्छी बात है, इसमें आती है प्रॉपर्टीज और फंक्शन। हाँ जी, देखिए बताता हूँ। तो प्रॉपर्टीज और फंक्शन कैसे, प्रॉपर्टी का नाम है मेरा add to do, add to do, ठीक है, ये मेरी है प्रॉपर्टी। अब इस प्रॉपर्टी के अंदर आपको क्या लिखना होता है, एक अपना फंक्शन। अब फंक्शन हो सकता है आपने कहीं और डिक्लेयर कराओ, जैसे सपोज करिए आपने फंक्शन कुछ यहाँ पे डिक्लेयर करा है, आ, ये डिक्लेयर करा है फंक्शन, या फिर एरो फंक्शन जैसे भी आपने कराया तो आपने करा से हेलो और ये कॉन्सोल लॉग हेलो हो गया। अब यहाँ पे मैं चाहूँ तो वो से हेलो को यहाँ पे रेफरेंस दे सकता हूँ, रेफरेंस देना, कॉल मत करना, तो वो भी एक ही बात है। आपको लगता है नहीं मुझे यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है लिखने में, मैं तो यहीं लिखना चाहूँगा, तो यहाँ लिख दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा, इसमें क्या है, ये इस तरह से लिखा जाता है, ये लीजिए, तो ऐड टू do बन गया है, ठीक है जी। अब इसी तरह से आप रिमूव टू do बना लीजिए, तो ये लीजिए remove to do, remove to do और रिमूव टू do बनाया और ये हमने काम लिख दिया, ये लीजिए, तो काम हो गया आपका, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। अब यहीं पे हमारा एक्चुअली में चेंज आता है कॉन्टेक्स्ट एपीआई से। कॉन्टेक्स्ट एपीआई में भी आप इसी तरह लिख रहे थे, हमेशा फंक्शन का डिक्लेरेशन कर रहे थे, उसकी डेफिनेशन नहीं लिख रहे थे। यहाँ पे Redux toolkit में हम उसकी आ, सिर्फ डिक्लेरेशन नहीं लिखते हैं, हम उसकी डेफिनेशन लिखते हैं पूरा। जब भी आप ऐड टू do करोगे आपको दो चीज़ों का एक्सेस मिलेगा, हमेशा याद रखना ये सिंटैक्स ही है, ये इसी तरह से काम करता है। जैसे यूज स्टेट याद रखते हैं, यूज इफेक्ट याद रखते हैं, वैसे ही आपको हमेशा यहाँ पे दो चीज़ें मिलेगी, नोट्स में भी लिख लेना, एक मिलेगा स्टेट और एक मिलेगा आपको एक्शन।
ठीक है, इन दोनों का आपके पास हमेशा ही एक्सेस रहेगा। अब दोनों को काम में कैसे लेते हैं वो मैं बताता हूँ। स्टेट तो आपको क्या है, वेरिएबल हमेशा एक्सेस देगा कि अभी मेरी ये जो इनिशियल स्टेट है ना, ऑब्वियसली बात है आगे जाके चेंज हो जाएगी, तो अभी उस स्टेट के अंदर क्या-क्या वैल्यूज़ है उन सब का एक्सेस आपको देगी। ठीक है, अब हो सकता है इसके अंदर 10 टू डूज गए हुए हों, इस एरे के अंदर 5 टू डूज गए हुए हो, एक भी नहीं हो, सारे रिमूव कर दिए हो, तो अभी क्या सिचुएशन है उसकी, वो हैंड टू हैंड सिचुएशन वाला काम स्टेट आपको देता है। एक्शंस क्या होते हैं? एक्शंस कुछ नहीं होते कि आपके पास कई बार हो सकता है कुछ वैल्यूज आए। अब जैसे रिमूव अपने आप तो हवा में रिमूव नहीं हो जाएगा, एक आईडी तो लगेगी ना, तो आईडी देने के लिए, उप्स, हाँ जी, अब आईडी तो लगेगी, अपने आप तो हवा में आईडी नहीं पता लग जाएगी, तो कुछ वैल्यूज़ मुझे भी तो चाहिएगी जब मैं इस मेथड को कॉल करूँगा, तो वो वैल्यूज़ कहाँ से मिलेगी? वो वैल्यूज़ एक्शन में से मिलती है। हाँ जी, ठीक है, तो इतना ज़्यादा कुछ खास है नहीं, तो ठीक है, चलिए अब क्या करना है हमें, कुछ नहीं, ऐड टू डू करना है। तो मेरे पास, मेरे को पता है कि मेरे को टू डू तो लाना पड़ेगा। अब टू डू मेरे को मिलेगा कहाँ से? जैसे आईडी मिलेगी वैसे टू डू मिलेगा, तो हाँ जी एक्शन से ही मिलेगा। तो कैसे लिखेंगे इसको, बहुत ही आसान है, एक टू डू बना लेते हैं नया, तो इसका नाम दे देते हैं टू डू. और टू डू कैसे बनेगा, एक ऑब्जेक्ट, क्योंकि एरेज में ऑब्जेक्ट ही तो पुश हो रहे हैं, तो एग्जैक्ट ये का ये काम करना है। ठीक है जी, ये लीजिए कॉपी और ये लीजिए अलग लाइन में पेस्ट कर लें, ये लीजिए पेस्ट, यही काम करना है। करली ब्रेसेस ज़्यादा हो गए और इसको एंटर मार के नई लाइन पे ले आते हैं, यही काम करना था। आईडी यूनिक होनी चाहिए और टेक्स्ट भी मिलना चाहिए। पहले हम क्या कर रहे थे, ये कर रहे थे कुछ डेट, कैपिटल वाला डेट, सजेशन बहुत ज़्यादा आ रहे हैं आज, डेट डॉट नाउ, कुछ इस तरह से कर रहे थे। देखिए कोई बुराई नहीं है, ये भी आप कर सकते हो, बट एक बेहतर तरीका, क्योंकि नया ट्यूटोरियल है, एक बेहतर तरीका तो बताऊंगा ही। तो हम नैनो आईडी यूज़ कर लेते हैं। कैसे यूज़ करना है, कुछ भी नहीं है, बस आपको बोलना है नैनो आईडी और ये लीजिए मेथड, that's it. ठीक है, ये कई बार होता है जब इस तरह के आप एआई वगैरह यूज़ करते हैं तो सजेशन में इस तरह की प्रॉब्लम्स आ जाती है, इसलिए बिगिनर्स को मैं रिकमेंड नहीं करता, क्योंकि बिगिनर्स को पता नहीं ना कहाँ पे <laughs> प्रॉब्लम आ गई है कहाँ नहीं आ गई है। तो बस इस आईडी के अंदर अब एक नई वैल्यू चली गई है, नई स्ट्रिंग। अच्छा, टेक्स्ट कहाँ से लोगे, क्योंकि हेलो वर्ल्ड तो सब में नहीं डालोगे, क्योंकि हो सकता है वो आपको कुछ भेज रहा हो पर आप हेलो वर्ल्ड ही ऐड करे जा रहे हो। हाँ जी, तो ये कहाँ से निकालेंगे हम, ये निकालेंगे हम हमारे एक्शन में से। एक्शन के अंदर पेलोड नाम से आप ले सकते हो और पेलोड के अंदर आपको ये वैल्यू मिल जाएगी। अब पेलोड को भी आप एक ऑब्जेक्ट बना सकते हो, तो उसके अंदर डॉट प्रॉपर्टीज एक्सेस कर सकते हो। पेलोड अपने आप में एक ऑब्जेक्ट है, तो उसके अंदर क्योंकि मैं पेलोड डॉट टेक्स्ट, मैं टेक्स्ट नाम से ही भेजूंगा, इसलिए उसकी प्रॉपर्टी टेक्स्ट है, तो दो बार टेक्स्ट लिखने की जरूरत नहीं है, एक्शन डॉट पेलोड लिख दो। अब हो सकता है इसके अंदर से आपको कुछ और एक्सट्रैक्ट करना हो तो आप और भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। पेलोड एक ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट में आईडी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, आईडी, ईमेल, जो भी आपको लेना हो। तो बस ये हमारा काम हो गया। लेकिन ये तो आपने टू डू बनाया है, ये टू डू अभी स्टेट के अंदर थोड़ा ना गया है, क्योंकि इनिशियल स्टेट तो आपने बता दी, बट अभी स्टेट को अपडेट करना पड़ेगा ना।
अब यहाँ पे आती है सबसे अच्छी बात कि इस स्टेट को पहले Redux में जिस तरह से काम में लेते थे वहाँ थोड़ा सा एक्स्ट्रा खर्चा होता था। खर्चा मतलब टाइम का खर्चा। यहाँ पे कुछ नहीं करना है, स्टेट का एक्सेस लो। स्टेट के अंदर आपको पता है कि आपने टू डूज लिए हैं। अच्छा, टू डूज कैसे लिए हैं? क्योंकि यहाँ पे मेरे पास टू डूज हैं। तो स्टेट के अंदर ये जो ऑब्जेक्ट है ना, यही आपका स्टेट है, और भी वैल्यूज हो सकती है। तो इस टू डूज को मैं एक्सेस कर रहा हूँ और इस टू डूज के अंदर क्या कर रहे हैं, सीधा पुश कर देते हैं वैल्यू को। ये लीजिए पुश, और ये टू डू हमने पुश कर दिया, ठीक है। अच्छा, अब क्या हुआ हमारे पास यहाँ पे, अच्छा इसको हटाएं, ये लीजिए एक बार इसको, ये कॉमा नहीं चाहिए था वहाँ पे क्योंकि ये टू डू बनाया, ठीक है। ये आ गई वैल्यू, तो हमारा ऐड टू do वाला काम हो गया। तो देखिए आपको ये पता लग गया कि अब मेरे को स्टेट कैसे एक्सेस लेना है और एक्शन के थ्रू रिमूव कैसे करना है। अभी आपके ऊपर है कि आपके पास जो वैल्यूज़ आ रही है, अब एक बार अगर आप डेटाबेस कॉल करना सीख जाएंगे या फेच एपीआई कॉल करना जो आपको आता ही है, तो एपीआई कॉल भी कर सकता हूँ। एंड में मुझे पता है बस यही तो यूज़ करना है। अब उसके अंदर आपने अगर एरे बनाया तो पुश कर दीजिए, ऑब्जेक्ट बनाया तो प्रॉपर्टी ऐड कर दीजिए, जैसे भी आपको ठीक लगे वो आप कर सकते हैं। अब रिमूव, रिमूव तो मेरे हिसाब से आप भी कर सकते हो। देखिए रिमूव है हमारा प्योर एंड प्योर रिवीजन, ठीक है। तो रिमूव के अंदर क्या मिलेगा, जो मेथड है इसके पास किस किस का एक्सेस है, फटाफट कमेंट्स में लिख दो। पढ़ने भी आते हो, कीबोर्ड भी नहीं चलाना है, कैसे काम चलेगा आपका? तो स्टेट लीजिए और दूसरा क्या मिलता है, एक्शन। स्टेट के अंदर क्या मिलता है, हाँ जी आपको पता है स्टेट के अंदर मिलता है करंट स्टेट ऑफ जो भी स्टेट है, और एक्शन के अंदर जो भी डेटा पास हो रहा है, ठीक है। अब मुझे पता है रिमूव करने के लिए एक्शन में इन्होंने मुझे एक आईडी तो भेजा ही भेजा होगा। तो आईडी अगर भेजा होगा तो मुझे क्या करना है, फिल्टर लगा देते हैं मेथड अपने टू डूज पे, और जो भी एक्शन डॉट I D है अगर मैच हो जाता है हमारे टू do I D से तो उसको नहीं लेंगे, बाकी सबको ले लेंगे। तो ये तो बड़ा ही सिंपल सा हो गया। तो स्टेट डॉट टू डूज, अब क्योंकि ये टू डूज हैं इसको ही ओवरराइट कर देते हैं हम, यही तो करना है, ठीक है। तो ये कैसे ओवरराइट होगा, कुछ नहीं, अपना स्टेट डॉट टू डूज लो और इसके ऊपर एक फिल्टर लगा दो। ये लीजिए फिल्टर लगा दिया। अब फिल्टर के अंदर क्या होगा, हर एक वैल्यू को एक्सेस मिलेगा, हाँ जी बिल्कुल मिलेगा, ठीक है। अब एक हर एक वैल्यू को एक्सेस लेंगे तो क्या बोलेंगे उसको, टू do बोल देते हैं, टू डूज के अंदर जो भी है। अब यहाँ पे जाके क्या करना है, कुछ नहीं, आपका जो टू do है उसके पास एक आईडी होगी, हाँ जी, उसको मैच कर लो कि वो नहीं मिलना चाहिए किससे, एक्शन के साथ आप जो पेलोड भेज रहे हो उससे, एक्शन डॉट पेलोड, और ऑटोमेटिकली आईडी वो कंपेयर कर लेगा वहाँ पे। बस इतना ही काम है आपके पास, ठीक है। ये बड़ा ही बेसिक सा स्टेटमेंट है, हर जगह काम में लोगे ऑलमोस्ट कि भाई जो आईडी दी उसको मैच मत करो, बाकी सबको ले आओ। तो फिल्टर तो जो ट्रू वैल्यूज होती है उनको ही देता है, तो ट्रू वैल्यूज हमें सारी मिल जाएगी कि हाँ ये भी मैच कर रहा है, ये भी मैच कर रहा है, ये भी मैच कर रहा है, जो नहीं कर रहा बस वो गायब हो जाएगा वहाँ से, ठीक है। मतलब उसमें ट्रू हो जाएगा तो वो फिल्टर में आपको मिलेगा नहीं।
ठीक है, तो चलिए ये हो गया हमारा रिमूव टू डू। अब आती है बात कि इसी तरह से आप और भी रिड्यूसर्स ऐड कर सकते हो और यहाँ पे आपका है असाइनमेंट कि ऐड हो गया, रिमूव हो गया, डिलीट कैसे होगा, अपडेट कैसे होगा। सिंपल सी बात है, अपडेट में क्या करना पड़ेगा, अपडेट में आपको एक्शन के अंदर आईडी मिलेगी, आईडी से आप फाइंड करो उसको, उसका जैसे आपको प्लेस फाइंड हो जाए तो उसको आप लो और उसकी आईडी एज it is रहने दो, बस उसका टेक्स्ट वैल्यू चेंज कर दो, तो प्रॉपर्टी ओवरराइट कर दो। और डिलीट भी ऐसे ही होगा कि फिल्टर लगा दो और जो मैच हो रहा है उसको आप नहीं लेंगे, remove to do delete to do तो है, तो ऐड हो गया। तो एक बार अपडेट वाला आप बनाइएगा, ठीक है। तो चलिए ये रिड्यूसर वाला काम हो गया। अभी तक ये आपने पूरा to do slice as a export कर दिया है, लेकिन ये इस तरह से एक्सपोर्ट नहीं किया जाता है। एक्चुअली में आपको दो पार्ट इसके एक्सपोर्ट करने होते हैं, ये भी सिंटैक्स है। हाँ, इतना भी आसान नहीं है रिड्यूसर। हाँ, स्टेप्स हैं ये मैं मानता हूँ, बट इतना कॉम्प्लेक्स नहीं है। अगर स्टेप्स आपने कहीं नोट डाउन कर रखे हैं या आपने दो तीन बार बनाया तो आपको पता लग जाएगा। देखिए, एक तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जितनी फंक्शनलिटी है उसको एक्सपोर्ट करेंगे। क्यों एक्सपोर्ट करेंगे? क्योंकि एक्चुअली में ये जो रिड्यूसर्स है ना, ये functionality add to do, remove to do, हम इसी के थ्रू ही हमेशा स्टेट को अपडेट करेंगे, तो ये फंक्शनलिटी इंडिविजुअली काम में आएगी। तो हम क्या करते हैं, इन फंक्शनलिटी को एक्सपोर्ट कर देते हैं और इसको देंगे हम to do slice dot actions. तो अब क्या होगा, इस एक्शंस में से वैल्यू मिल जाएगी हमें। कौन कौन सी वैल्यू, दो ही तो लिखी हमने, ये ऐड टू डू और एक ये रिमूव टू डू. और भी लिखिए तो और भी एक्सपोर्ट कर लो। ये इंडिविजुअल फंक्शनलिटी हमने एक्सपोर्ट करी क्योंकि ये हमारे कंपोनेंट्स में हमें काम आएगा। लेकिन अभी आपको याद हो तो हमारा ये जो स्टोर है अकेले घूम रहा है, इस स्टोर को भी अवेयरनेस चाहिए इन सारे रिड्यूसर्स के बारे में। अगर इसको अवेयरनेस नहीं है ना तो ये स्टोर मेंटेन नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये एक रेस्ट्रिक्टिव स्टोर है कि मैं वैल्यू हर किसी से लेके अपडेट नहीं कर लेता हूँ। मेरे अंदर जो जो आप रिड्यूसर रजिस्टर करोगे मैं सिर्फ उनसे ही वैल्यू लेके अपडेट करता हूँ। तो इसीलिए इसको सारे के सारे रिड्यूसर्स का लिस्ट चाहिए होता है। तो यहाँ पे हमने बोला to do slice dot reduce reducer. इसी तरह से अगर आप और भी रिड्यूसर या बनाते हो या फिर टू डू स्लाइस की जैसे आप ऑथेंटिकेशन स्लाइस या कुछ भी स्लाइस बनाते हो, आपको वो सारे रिड्यूसर एक्सपोर्ट करने ही पड़ेंगे और उसको यहाँ पे लेना ही पड़ेगा। इंडिविजुअल रिड्यूसर्स को भी एक्सपोर्ट करना पड़ेगा और उनको भी ऐसे ही एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, सेम सिंटैक्स, क्योंकि वो कंपोनेंट्स में काम आएंगे, है ना। तो अब चलते हैं हमारे स्टोर पे। अब स्टोर के अंदर क्या कहानी है, स्टोर को कुछ नहीं, उस रिड्यूसर्स की नॉलेज चाहिए थी, ठीक है जी, दे देते हैं। तो अब क्या करते हैं, सिंपल सा उसको बोलते हैं कि हमारे जो टू डू रिड्यूसर हैं इनको ले आओ आप एक डायरेक्टरी बैक जाके फीचर्स के अंदर टू डू के अंदर टू डू स्लाइस है, यहाँ से ले आओ, ठीक है जी, ले तो आएंगे। अब यहाँ पे इसको रखना कैसे है, कुछ नहीं, इस ऑब्जेक्ट के अंदर की वैल्यू डाल दो। की क्या क्या डालना है मेरे को कि रिड्यूसर, मैं बताता हूँ कौन सा रिड्यूसर है। वैसे तो आप रिड्यूसर की पूरी लिस्ट दे सकते हो ऑब्जेक्ट की, बट हमारे पास अभी एक ही है, आगे जाके हम और भी देखेंगे मल्टीपल रिड्यूसर्स को कैसे काम में लेते हैं, चिंता मत करिए, वीडियोज आएंगे। अभी मैं इतना कॉम्प्लेक्स नहीं बनाना चाहता क्योंकि ऑलरेडी लेंदी है, कॉम्प्लेक्स नहीं है, लेंदी है ये।
ठीक है, तो ये हमारा हो गया रिड्यूसर। इसको मैं ले आता हूँ नेक्स्ट लाइन पे ताकि थोड़ा सा ईजी रहे। तो देखा, स्टोर के लिए हमने सारी मेहनत करी थी। अब क्या है, एक्चुअली में आपकी फंक्शनलिटी आसान होगी, क्योंकि लॉजिक पार्ट तो आपने यहीं लिख दिया है। अब लॉजिक पार्ट हो सकता है आपने किसी और फाइल के अंदर लिखा हो, वहाँ से इंपोर्ट करके ये सब लिखने की जगह आप बस उसका नाम लिख रहे हैं, वो सब अलग कहानी है। बट ठीक है, काम तो हो रहा है, तो हमने फंक्शनैलिटी सारी हमारी काम कर ली है। अब फंक्शनैलिटी क्योंकि हमारी हो चुकी है, तो अब हमें क्या है कि एक तो हमारा होगा टू डूज़ के अंदर ऐड टू डू और एक होगा हमारे टू डू की लिस्ट। तो हम एक एक करके देखेंगे। अब इससे क्या है कि एक एक करके इसलिए देख रहे हैं क्योंकि जो ऐड टू डू होगा वो तो हमें सिखाएगा कि इस स्टोर के अंदर डेटा भेजना कैसे है, और जो दूसरा हमारा है कि टू डूज़ की पूरी लिस्ट है या उसको डिलीट करते हैं कि फंक्शनैलिटी है रिमूव टू डू, वो ये बताएगा कि हमें डेटा कैसे सेंड करना है। तो लेना डेटा और सेंड करना डेटा दोनों हमें आ जाएगा। और इसी के लिए तो हमने एक्चुअली में, अगर आपको याद हो तो हमने जो यहाँ पे डिस्कस करा था ये वाला सेक्शन कि हाँ दो ही चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे सीखेंगे, वो है यूज़ सेलेक्टर और यूज़ डिस्पैच। तो स्टोर सीख चुके हैं, रिड्यूसर सीख चुके हैं, हम दो ही कहानी बाकी है, यूज़ सेलेक्टर यूज़ डिस्पैच। तो एक एक करके उनको देख लेंगे। फंक्शनैलिटी पे हम ज़्यादा ध्यान देंगे, हम इस बात पे ध्यान नहीं देंगे कि वो कैसा दिखता है, हो सकता है ख़राब दिखे। ठीक है, तो इतना काम हो गया, दो ही चीज़ें हमने सीखी है। हाँ, बॉयलर प्लेट, अगर आपको ये बॉयलर प्लेट ज़्यादा रखना है ना तो <laughs> कभी देखिएगा कि किस तरह से हमारा जो ओरिजिनल Redux है उसका स्टेट यहाँ पे पूरा का पूरा आता है। ओके, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे एक कंपोनेंट्स बनाते हैं। अब मैं किसी भी कंपोनेंट में स्टेट का एक्सेस ले सकता हूँ, तो मुझे चिंता करने की इतनी ज़रूरत नहीं है। तो ये बनाए हमने कंपोनेंट्स, दो कंपोनेंट हमें चाहिए, ऐड टू डू और एक अपना सिंपल टू डूज। तो इसको बोलते हैं add to do dot J S X of course, क्योंकि जे एस एक्स आएगा। ये लीजिए, और अपने एक और कंपोनेंट आएगा, वो है अपना सिंपल टू डू. इसी के अंदर बाकी के टू डूज हम मेंशन कर देंगे, तो to dos dot J S X. ये लीजिए, इसके अंदर भी आर एफ सी ई कर देते हैं ताकि react फंक्शनल कंपोनेंट। अच्छा, अब जो ऐड टू डू है ना, उसके अंदर आएगा सिंपल एक फॉर्म। हाँ जी, बस इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं आएगा। और मैं फॉर्म एक्चुअली मैं आपके पास ले ही आता हूँ डायरेक्ट मेरे नोट से, ताकि हम उस पर ज़्यादा चर्चा ना करें, क्योंकि उसके ऊपर चर्चा करके करना भी क्या है। इतने फॉर्म्स आपने सब कुछ बना लिए हैं, बड़ा ही बेसिक सा है। इसके अंदर ऑब्वियस ही बात है, एक ऑन सबमिट लगा हुआ है जिसका नाम ऐड टू डू हैंडलर लिखा हुआ है, ताकि जब भी फॉर्म के अंदर कोई वैल्यूज़ ऐड करोगे तो इस मेथड से ऐड कर लेना। वो मेथड क्या करता है वो हमें नहीं पता, वो हम बनाएंगे, अभी डिज़ाइन करेंगे। इनपुट फील्ड है जिसके अंदर कुछ ही ऑलरेडी टेलविंड की क्लासेज हैं। टेलविंड तो हमने कॉन्फ़िगर करी नहीं, अभी कर लेंगे। uh, आपकी जो वैल्यू है वो इनपुट से रन हो रही है और ये आपकी वैल्यूज़ ऑन चेंज से होके सेट इनपुट में जा रही है, वो भी हम कर लेंगे। और ये बटन है बस, और तो क्या ही है। तो चलिए अब बात करते हैं कि ऐड टू डू. देखिए सबसे पहले तो समझिए कि सिंटैक्स किस तरह से जाएगा। ऐड टू डू, स्टोर के अंदर कुछ ऐड करना है। ऐड कैसे होता है? डिस्पैच से। तो आपको कुछ ना कुछ इवेंट डिस्पैच करना पड़ेगा, बस इतना सा याद रखिए। ठीक है, तो आते हैं यहाँ पे फंक्शन के अंदर। सबसे पहले क्या करते हैं, स्टेट्स बनाते हैं। अब क्योंकि स्टेट का नाम इनपुट और सेट इनपुट रख रखा है तो उसी नाम से बना लेते हैं। तो ये हो गया हमारे पास इनपुट, ये हो गया सेट इनपुट और ये हो गया हमारा react यूज डॉट स्टेट, मतलब react. आपको ये पसंद नहीं आ रहा है तो हम पुराने वाले सिंटैक्स में चल जाते हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात है, इसमें क्यों ही परेशान होना। तो ये लीजिए यूज स्टेट आ गया आपका, एक ही तो बात है दोनों में से, ठीक है। अब मैंने आपको बताया कि सबसे पहले क्या चाहिएगा, एक डिस्पैच चाहिएगा। अभी डिस्पैच आएगा कहाँ से? डिस्पैच एक्चुअली में ये जो चीज़ें हैं ना, ये तो प्योर आपका Redux है या Redux toolkit बोल लीजिए। ये जो चीज़ें हैं ना, ये react की है। हाँ, ये react का एक्चुअली में वायर अप है कि किस तरह से Redux हमारा यूज़ होगा। तो आते हैं यहाँ पे और इस वायर अप को लेके आते हैं। तो इसको ले आते हैं कि हमें क्या चाहिए, यूज़ डिस्पैच चाहिए, डिस्पैच। और ये डिस्पैच आएगा कहाँ से? एक्चुअली मैं देखिए, इसीलिए मैं कहता हूँ कि अगर आप इस तरह के सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं जो एआई बेस है, वो कई बार हो सकता है आपको गलत चीज़ें दे दें, तो आपको पता होना चाहिए एक्चुअली में यूज़ क्या करना है। सजेशन देते हैं जब तो बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन जब काम <laughs> बिगाड़ते हैं ना तब <laughs> बहुत गड़बड़ होती है। तो ये हम लेके आते हैं react Redux से। अच्छा देखिए अभी भी एरर आ रही है। अच्छा क्यों एरर आ रही है बता सकते हैं कि इसमें लिखा हुआ है कॉन्स्ट, एक्चुअली में इम्पोर्ट लिखना था। हाँ जी ठीक है, चलिए अब इसको यूज़ कैसे करते हैं? अरे बहुत ही आसान है, एक ही लाइन का सिंटैक्स है। इसको क्या करो, सिंपली डिस्पैच यूज डिस्पैच, बस। हाँ जी बोला था ना इतना सही है, यूज डिस्पैच। अच्छा अब डिस्पैच को किस तरह से यूज़ करते हैं, हाँ वो सबसे इंपॉर्टेंट है। हमने एक मेथड बना रखा है add to do handler. Functionality हमें नहीं लिखनी है, फंक्शनैलिटी हमें नहीं लिखनी है, हमें सिंपली क्या करना है, एक मेथड बना रहा है। तो हमने बनाया ये const add to do handler, और इस टू do handler के साथ क्या करेंगे, इसके पास आएगा एक इवेंट और ये लीजिए एरो फंक्शन। सबसे पहला काम क्या करो, उसको प्रिवेंट डिफॉल्ट कर दो, क्योंकि फॉर्म डायरेक्टली सबमिट हो जाता है। तो हम उसको बोल देते हैं कि इवेंट डॉट प्रिवेंट डिफॉल्ट, तो ये हमने बोला उसको प्रिवेंट डिफॉल्ट, ठीक है। अब दूसरी चीज़ क्या करनी है, कुछ नहीं, अब सीधा का सीधा डिस्पैच का यूज़ करो। डिस्पैच कैसे यूज़ करेंगे, देखिए मैंने आपको बताया था कि डिस्पैच क्या करता है, डिस्पैच एक रिड्यूसर को यूज़ करते हुए स्टोर के अंदर चेंजेस करता है। हाँ इसीलिए ये इस तरह से लिखा हुआ है। <laughs> डिस्पैच एक रिड्यूसर को यूज़ करते हुए स्टोर में वैल्यू ऐड करता है। हाँ मैं दोबारा बताऊंगा क्योंकि यही सबसे पहले मिस होता है। डिस्पैच रिड्यूसर को यूज़ करते हुए स्टोर के अंदर वैल्यूज़ में चेंजेस करता है, ठीक है। तो कर दीजिए, ये लीजिए डिस्पैच मैंने कॉल करा, ये लीजिए डिस्पैच मेथड ही तो है डिस्पैच। हाँ जी मेथड है बिल्कुल इसी तरह से। कौन सा मेथड यूज़ करना चाहोगे, पर ये कोई मेथड तो मेरे पास है ही नहीं यहाँ पे। अच्छा ऐसे हवा में नहीं आ जाता है मेथड, इसीलिए मैंने जब ये फीचर बनाया था टू do slice का, मैंने इसीलिए इंडिविजुअली एक्सपोर्ट किया था ताकि मैं उस इंडिविजुअल रिड्यूसर को लेके आ पाऊँ। तो इंडिविजुअल रिड्यूसर को ले आते हैं, ये लीजिए इंपोर्ट कर लेते हैं आ, अपने कुछ वैल्यूज़ को, और उसको बोलते हैं कि हाँ Redux एक्चुअली में नहीं, ये गलत है, हम यहाँ से नहीं ला सकते इसको, हमें इसको एक्चुअली में लाना पड़ेगा प्रॉपर जगह से। Dot dot slash features, features के अंदर अभी मेरे को सजेशन पे विश्वास कम है, to do slash to do slice, हाँ यहाँ से आएगा। यहाँ से आप हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, ऐड टू डू, और भी आ सकती है, अभी हमारे पास ऐड टू डू है। अब डिस्पैच के अंदर ही रिड्यूसर को कॉल करना पड़ता है, तो ये ऐड टू डू कॉल करो, ऐड टू डू क्या है, ठीक है। अब ऐड टू डू कॉल कर सकते हैं, पर अकेले कर सकते हैं क्या? आ, कर तो सकते हो, बट जो फंक्शनैलिटी आपने लिखी है उस ऐड टू डू के अंदर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आप एक, आ, ये रहा हमारा ऐड टू डू, उस ऐड टू डू के अंदर आप एक एक्शन डॉट पेलोड भेजोगे। अच्छा, पहले क्या होता था, ये एक्शन डॉट पेलोड वगैरह ना, ये सब मैनुअली लिखना पड़ता था, अभी नहीं लिखने की ज़रूरत है, सिर्फ इस रिड्यूसर को कॉल करके जो भी वैल्यू भेजना चाहते हो वो भेज दो। हाँ, कोई आपको एक्शन डॉट पेलोड वगैरह ये सब हज़ार काम लिखने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप सब होता है। और इसीलिए Redux toolkit बेहतर अप्रोच है, क्योंकि यहाँ पे अननेसेसरी बॉयलर प्लेट नहीं है। ऑलरेडी आप देख रहे हैं कितना बॉयलर प्लेट Code है, क्योंकि ये सिर्फ डिस्पैच ही तो करना था, उसके लिए स्टोर बनाया, फीचर्स बनाया, रिड्यूसर्स बनाया था, बट लॉन्ग एप्लीकेशन जो कॉम्प्लेक्स होती है वहाँ पे ये काम में आता है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे पता है क्या है कि आपने ये सब तो कर दिया, यहाँ तक मामला ठीक है, लेकिन आपने जो इनपुट फील्ड बनाया ना, इस इनपुट फील्ड को आपने क्लीन नहीं करा। सिर्फ एक बेहतर प्रैक्टिस है कि आपका टू डू जब बन गया है या टू डू ऐड हो गया है तो यूज़र को अच्छा नहीं लगेगा कि वो फॉर्म वहाँ पे फिल्ड है, तो उस फॉर्म को क्लीन करने के लिए आप ये सेट इनपुट यूज़ कर लो और उसका स्टेट वापस से क्लीन कर दो जो भी यूज़र ने डर्टी किया है। तो ये सेट इनपुट हमने यूज़ करा और उसको क्लीन कर दिया, बस इतना सा ही काम है। तो हमने देखा एक्चुअली में, अ, ज़्यादा बड़ा काम था नहीं। एक बार मुझे डिस्पैच बनाना आ जाए जो कि एक लाइन का काम है, तो मैं उसके अंदर एक रिड्यूसर कॉल कर सकता हूँ और जो भी वैल्यू पास करनी है कर सकता हूँ। उस वैल्यू को अगर मुझे एक्सेस करना है तो भी एक्शन डॉट पेलोड के अंदर, वो पेलोड ऑब्जेक्ट के अंदर सारी वैल्यूज़ है। तो बस इतना ही तो काम है। ठीक है, तो अभी हमारे पास क्या हो गया, ये यूज़ सेलेक्टर वाला काम तो हो गया है, ठीक है, सॉरी यूज़ डिस्पैच वाला काम तो हो गया है। अब क्या बचा है काम, यूज़ सेलेक्टर वाला। अच्छा, यूज़ सेलेक्टर कहाँ पे काम में आएगा? देखिए, आपने टू डू जब ऐड करा है तब तो फंक्शनैलिटी काम में ले ली डिस्पैच की, क्योंकि एक एक्शन डिस्पैच करना था। लेकिन अब हम आते हैं एक अपनी फंक्शनैलिटी पे जहाँ पे मुझे क्या करना है कि सारे टू डूज को लिस्ट करना है। तो सारे टू डूज को लिस्ट कैसे करोगे? हाँ, ये तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। ऑब्वियसली बात है, एक बार अगर मुझे मिल जाए सारे टू डूज तो मुझे इतना तो पता है कि टू डूज की जो इनिशियल स्टेट रखी थी ना, ये टू डूज, हाँ इनिशियल स्टेट ऑब्जेक्ट है, लेकिन जो टू डूज है वो तो एरे है, तो लूप लगा दूंगा मैं और सारी वैल्यूज़ मेरे को मिल जाएगी। हाँ, ये बात तो है, लेकिन लूप में कहाँ से वैल्यू लूँ? अब ये वैल्यू आपको मिलती है एक्चुअली में स्टोर से, और इसी दिन के लिए एक स्टोर बनाया जाता है कि सारी चीज़ें जो आपको चाहिए वो सब आपको स्टोर से मिल जाए। अच्छा, स्टोर से तो मिल जाएगी, लेकिन, अ, स्टोर से लेंगे कैसे? क्योंकि यहाँ पे तो हमने देखा अभी जस्ट कि आप तो सर अभी कह रहे थे कि ये जो स्लाइस वगैरह हमने बनाया तो स्टेट के अंदर सारी वैल्यू मिलती है, तो स्टेट में मिलेगी वैल्यू कि स्टोर में मिलेगी? देखिए वैल्यूज़ को एक्सेस कैसे करते हैं वो गौर से देखिएगा, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि क्यों हम उसको स्टोर बोलते हैं।
ठीक है, तो चलिए आते हैं यहाँ पे, ये टू डूज़ है हमारे। तो देखिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, यूज़ सेलेक्टर। ठीक है, ये बात तो आपने एकदम सही कही कि यूज़ सेलेक्टर, और ये सेलेक्टर हमारा आता है react Redux. ये कहाँ से आ रहा है, इतनी जगह से तो नहीं आता है, कई बार ना अलग अलग चीज़ें देता है। यूज़ सेलेक्टर, हाँ जी ये वाला, हाँ react Redux, ये वाला चाहिए हमें, react Redux वाला। अच्छा ठीक है, लेकिन इतना तो ठीक है, लेकिन आप डिलीट भी तो करोगे। हाँ जी, जो लिस्ट आएगी उसमें डिलीट का आइकन भी तो दोगे ताकि डिलीट हो जाए। हाँ जी, डिलीट आइकन मैं दूंगा, इसका मतलब ये है कि मैं कोई एक्शन लेना चाहता हूँ और कोई भी एक्शन लूँगा तो उस एक्शन को डिस्पैच करना पड़ेगा। हाँ जी, तो डिस्पैच भी लगेगा। तो डिस्पैच लेने के लिए क्या कर सकते हैं, दो तरीके हैं, नेक्स्ट लाइन में लिखो या फिर यहीं से ले लो, यूज़ डिस्पैच, एक ही बात है। ठीक है, अगर डिस्पैच यूज़ करूँगा तो कोई ना कोई आ, मेरे पास रिड्यूसर होगा, वो रिड्यूसर लाना पड़ेगा। रिड्यूसर कहाँ से मिलेगा, मेरी स्लाइस में से। ठीक है जी, तो इंपोर्ट करते हैं हमारे आ, कुछ रिड्यूसर को, और कहाँ से इंपोर्ट करेंगे, अपने features to do to do slice में से। एक ही चाहिए, ऐड तो हम यहाँ कुछ कर नहीं रहे, तो रिमूव टू do ले आओ। ठीक है जी, अच्छा जी, ये बात तो हो गई। अब ये बताओ सबसे पहले कि मैं टू डूज़ कैसे लेके आऊँ। ठीक है, टू डूज़ लाने के लिए सिंटैक्स समझना पड़ेगा कि यूज़ सेलेक्टर का सिंटैक्स, डिस्पैच का तो मुझे पता है, const dispatch equals to use dispatch parenthesis, बस हो गया काम। देखिए यूज़ सेलेक्टर भी कुछ इसी तरह से है कि आप जैसे यूज़ सेलेक्टर का यूज़ करते हैं तो ये सिर्फ एक मेथड है, ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। बस एडवांटेज ये है कि इस मेथड के अंदर आपको स्टेट का एक्सेस मिलता है एक कॉल बैक के अंदर। हाँ, आप ऐसे भी लिख सकते थे इसको कि मुझे इस तरह से जाके लिखना है, वो भी ठीक है, बट अब वैल्यू ही एक ही है तो क्यों पेरेंथीसिस लगाना, अब तो आप एडवांस हो चुके हैं। तो स्टेट के अंदर आपको वैल्यूज़ मिल जाएगी और इस स्टेट के अंदर से आप ये जो पूरा स्टोर है इसके अंदर से जो भी चाहे वैल्यूज़ आप निकाल सकते हैं। कौन सी वैल्यू, जो नाम दिया है यहाँ पे। तो आपको क्या चाहिए, मुझे तो चाहिए यहाँ पे टू डूज़, तो ये वाली जो टू डूज़ है हम इसको निकाल लेंगे बस। इनिशियल स्टेट ये है तो ऑब्वियस ही बात है, और भी वैल्यूज़ भी इसी के अंदर ही ऐड कर रहे हो, इसी में तो कर रहे हो। देखो state dot to dos, to dos में तो ऐड कर रहे हो। हाँ, नाम उसका टू do है, ये नाम कहाँ पे दिखाई देगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, but state dot to dos ये हमारे पास आ गया। इसको होल्ड कर लें एक वेरिएबल के अंदर, ठीक है जी, होल्ड कर लेते हैं, ये लीजिए बस। अब इसके अंदर क्या मिला है, क्योंकि टू डूज एरे है तो अपने आप टू डूज अब क्या होल्ड कर रहा है, एरे तो होल्ड कर रहा है। हाँ जी ठीक है, तो देखा यूज़ सेलेक्टर और डिस्पैच इतना कुछ ज़्यादा नहीं है। अब क्योंकि आप डिस्पैच भी करोगे ही कोई ना कोई, तो डिस्पैच भी बना लेते हैं। ये लीजिए डिस्पैच बन गया। अब डिस्पैच एक बार बन गया है तो अब हमारे पास मान लीजिए डिव है हमारे पास, ये टू डूज़ हैं, और इसको हम हटा लेते हैं एक बार ताकि हम इसको एज एस ऐसे यूज़ कर लें।
ठीक है, ये हमारे पास हो गया टू डू. इसको हम रैप कर लेते हैं एक डिव के अंदर और इसको बोल लेते हैं to dos, my to dos, जैसे भी आपको बोलना है। ठीक है, अब क्या करना है एक्चुअली में, अब हमें लगाना है एक सिंपल सा लूप और सारी वैल्यूज़ को उस तरह से लिखना है। अब किस तरह से उसको काम में लेंगे, एक्चुअली में मैं अभी सी एस एस अपने नोट्स वगैरह में से ले आऊँगा, लेकिन सबसे पहले हम क्या करते हैं, सिर्फ आपको मैं कोर javascript में बताता हूँ। क्या करो, कुछ नहीं, वो टू डूज लो सारे के सारे, उस पर लगाओ एक मैप, ये लीजिए लगा दिया मैप। अब मैप जब लग गया है तो हर एक वैल्यूज़ आपको मिल गई है, तो क्या करो, हर एक वैल्यू ले लो एक्सेस, ये लीजिए, और ये हमने पैरेंथीसिस से यूज़ करा है ताकि मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पे आ गए। अब मुझे क्या करना है, मुझे कुछ नहीं करना, एक आपने जो डिव लेना है या एल आई लेना है, जो भी आपको वैल्यू लेनी है वो ले लीजिए। तो ठीक है, मुझे एक एल आई लेना है जिसको मैं रिपीट करूँगा, तो की वैल्यू लेनी पड़ेगी। की कैसे ले सकता हूँ, मुझे पता है टू डू के पास I D है, तो ये मेरे पास हो गया इटरेशन का जुगाड़। अब यहाँ पे मुझे देना है सिर्फ उस वैल्यू को। ठीक है जी, तो वैल्यू किस तरह से दूंगा, बहुत ही आसान है, कुछ भी नहीं करना आपको, सिर्फ एक ये javascript इनेबल करा और टू do dot जो भी उसका टेक्स्ट है, तो ये मैंने टू do dot text यहाँ पे दे दिया। ठीक है, अब हो सकता है इस एल आई के जस्ट आगे या कहीं पे भी आपको एक डिलीट बटन भी देना हो। ठीक है, तो डिलीट बटन देने के पीछे इतना कोई रॉकेट साइंस है नहीं। ये लीजिए एक बटन दे देते हैं हम, ये लीजिए बटन आपके पास आ गया। अब क्योंकि ये वैल्यूज़ एक्चुअली में इटरेट हो रही है, लूप हो रही है, तो यहाँ पे उसको दोगे तो एक ही तो वैल्यू रिटर्न कर सकते हो, तो एल आई के अंदर ही डाल देते हैं इस बटन को। ठीक है, और इसको नाम दे दिया हमने एक्स। अभी मैं और सी एस एस अच्छी कर दूंगा टेलविंड के बाद, क्योंकि नोट्स में मैंने कर रखी है। बट मुद्दे की बात यह है कि इसको यूज़ कैसे करना है। यूज़ करने के लिए कुछ नहीं, आपको इस बटन पे ऑन क्लिक वैल्यू ऐड करनी है। ये लीजिए ऑन क्लिक। ठीक है, ये हमारी हो गई ऑन क्लिक, और ये लीजिए ऑन क्लिक। अब इस ऑन क्लिक के अंदर काम क्या करना है, ऑन क्लिक, हाँ जी अभी ठीक है। तो ऑन क्लिक के अंदर क्या करना है हमें काम, कुछ भी नहीं करना, क्योंकि हमें डिस्पैच कॉल करना है। अच्छा, अब एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखिए, मुझे कॉल करना है डिस्पैच, ठीक है, और ये लीजिए मेरा डिस्पैच। अब डिस्पैच क्योंकि एक मेथड है और मुझे इस तरह से कॉल करना है, तो मैं इस तरह से तो कॉल नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पे तो सिर्फ रेफरेंस देना अलाउ है, है ना, ये तो अलाउ ही नहीं है। तो ऑन क्लिक में आप एक कॉल बैक फायर कर सकते हो। जब भी ऐसे कोई पैरामीटर्स वगैरह पास करने हो मेथड में, तब हम ज़्यादातर कॉल बैक ही यूज़ करते हैं। तो ये हमने करा डिस्पैच, क्योंकि हमारी मजबूरी है, हम वो पेरेंथीसिस नहीं लगा सकते, वरना वो इमीडिएटली एग्जीक्यूट हो जाएगा, और मुझे तो रेफरेंस देना है उसका कि कोई क्लिक करे तब वो काम करो, इसलिए कॉल बैक हम यूज़ करते हैं। कई बार इंटरव्यूज़ में पूछा जाता है। तो हमने क्या करा, ये सिंपल सा हमने डिस्पैच यूज़ करा, और डिस्पैच के अंदर हमने क्या करा, ये मेथड है, ठीक है, इस मेथड के अंदर एक रिमूव टू डू आ गया। अब इस रिमूव टू डू के अंदर क्या वैल्यू देनी है, वो टू डू की वैल्यू, वो आईडी जो आपको रिमूव करनी है। तो मैंने क्या बोला, ये लो इंडिविजुअल टू डू, ये लो आईडी एक्सेस हो गई। तो एक्चुअली में काम तो इतना ही है, है ना। अब इसको आप थोड़ा सा फैंसी बना लो, वो कर लो, वो सब आपके ऊपर है। मैं थोड़ा सा फैंसी इसको बना भी देता हूँ एक्चुअली में।
क्योंकि नोट्स में मेरे पास है वो। बट काम तो इतना ही है, फंक्शनैलिटी यही है। अब फंक्शनैलिटी को आप थोड़ा सा अच्छे से लिखो, थोड़ा सी एस एस वगैरह के साथ, तो हाँ थोड़े से बटन वटन लगा रखे हैं, थोड़ा अच्छा लगे। <laughs> बस काम देखिए, वही ऑन क्लिक है, वही डिस्पैच अपना वही कर रहे हैं। ये थोड़ा सा वाइट टेक्स्ट लगा दिया, ये टू do text हमने लिख लिया और ये टू do I D लगा लिया, लूप कर दिया। तो काम तो वही हो रहा है, बट अब आपको समझ में आने लग गया कि अच्छा ठीक है, इसमें इतना कुछ लोड है नहीं। एक बार सेटअप में टाइम लगता है स्टोर बनाने में, रिड्यूसर्स बनाने में, स्लाइस बनाने में। उसके बाद तो क्या है, एक्सेस करना है कुछ भी तो यूज सेलेक्टर से एक्सेस कर लूँगा, डिस्पैच करना है कुछ भी या कुछ फंक्शनैलिटी रन करनी है तो मैं इस तरह से रन कर सकता हूँ। ठीक है, तो ये हो गया हमारा बेसिक। और इसके बाद आते हैं हम हमारे ऐड टू do के अंदर, क्योंकि ऐड टू do के अंदर तो ऑलरेडी ये सब एडेड है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब पहले हम देखते हैं कि एक्चुअली में क्या-क्या मिस्टेक हुई, क्योंकि ऑब्वियसली बात है टाइपोज हुए होंगे। तो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, इसके पीछे जाते हैं और अपना टेलविंड इंस्टॉल कर लेते हैं। हाँ, टेलविंड वाले पेज पे ही हैं हम अभी भी, तो ये कॉपी करते हैं और टेलविंड पे टेलविंड इंस्टॉल कर लेते हैं। इसको स्टॉप करा और ये हमारे टेलविंड के इंस्टॉलेशन पे होपफुली जल्दी हो जाए। हो सकता है कुछ दिनों में ये एनपीएम की जगह सब बंद हो जाए तो थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा मामला। जितना फास्ट उतना ट्यूटोरियल शॉर्ट, उतना ज़्यादा समझाने पे फोकस। और ये हमारे सोर्स हो गए और यहाँ पे टेलविंड कॉन्फिग, ये कंटेंट हमने चेंज कर दिया। और इतने से काम होगा नहीं क्योंकि इंडेक्स फाइल के अंदर ये वैल्यूज़ भी चेंज करनी पड़ेगी। तो ठीक है जी, कॉपी करते हैं। इंडेक्स से मेरा मतलब है इंडेक्स सी एस एस, जो मेन सी एस एस फाइल है, सबसे टॉप मोस्ट लोडेड फाइल है, वही हम चेंज करते हैं मोस्टली। ये लीजिए वैल्यूज़ आ गई है। अभी देखते हैं इसको रन करके कि कितनी क्या क्या मिस्टेक है, कहाँ कहाँ एरर्स हैं। N P M run dev और इसको ओपन करते हैं। Learn about Redux tool kit. अच्छा, प्रॉब्लम तो ये है कि एक स्टेप uh, जो हमारा मेन स्टेप था वो हमारा रह गया है कि ये सारा काम तो आपने कर दिया है, लेकिन ये सब काम यूज़ तो किया ही नहीं कहीं पे भी कि हाँ सब इंडिविजुअल तो बना दिए। अब देखिए यहाँ पे main dot J S X भी है और app dot J S X भी है। मैं आपको बता देता हूँ कैसे कैसे आ, काम में लेंगे और कैसे कैसे काम कर सकते हैं। अलग अलग मेथड है वैसे तो, आ, आप चाहें तो जो भी यूज़ करना चाहें। सबसे पहले तो मैं जाऊँगा ऐप डॉट जे एस में, तो learn about Redux tool kit, यहाँ पे तो मामला ठीक है। इसके बाद मैं ऐड कर देता हूँ मेरा एक कंपोनेंट जो कि है ऐड टू डू. ये लीजिए कंपोनेंट ऐड कर दिया और उसके नीचे मैं ऐड कर देता हूँ अपना टू डूज। तो ये लीजिए कंपोनेंट्स तो ऐड कर दिए। हाँ, एक बात मैं मानता हूँ कि आपके मन में ख्याल आ रहा होगा कि ठीक है ये सब तो रिमूव हो जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन हितेश, जो हमने पहले जो कॉन्टेक्स्ट एपीआई ली थी उसके अंदर ध्यान एक रैपर लगाया था प्रोवाइडर वाला, तो यहाँ पे वो सब नहीं लगता क्या? लगता है, यहाँ पे भी लगता है। लेकिन मैं थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा स्टेप आपको बताना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पे भी लगाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको कोई मना नहीं करने वाला। लेकिन आप कई बार देखेंगे कि इसको ऐप जे एस एक्स की जगह कई बार main dot J S X में भी लगा दिया जाता है।
अब कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, एंड ऑफ the day बात यह है कि जितने भी कंपोनेंट्स हैं आपके वो सब उसके अंदर रैप हो जाएं। अब टॉप लेवल पे हो, सेकंड लेवल पे हो, आपको जहाँ ठीक लगे वो कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा, अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आपको दो चीज़ें चाहिए होती है। एक तो चाहिए होती है आपको प्रोवाइडर, ठीक है, यहाँ पे भी हाँ प्रोवाइडर मिलता है आपको, कहाँ से मिलेगा? react रिडक्स से मिलेगा। और एक चाहिए होता है स्टोर। हाँ, स्टोर को लाने का कोई मैजिकल तरीका नहीं है, स्टोर को इंपोर्ट ही किया जाता है और इसी वजह से हमने ऐप को एक्सपोर्ट किया था, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ रहा है। और main dot J S X में जाते हैं, यहीं कर लेते हैं हम। तो सबसे पहले तो चाहिए प्रोवाइडर, तो हम लेके आते हैं इम्पोर्ट प्रोवाइडर और react रिडक्स वाला प्रोवाइडर आ गया, ठीक है। दूसरा आएगा स्टोर। अब स्टोर को हमने डिफ़ॉल्ट तो एक्सपोर्ट किया नहीं है तो ऐसे ही लाना पड़ेगा। ये लीजिए स्टोर, और ये स्टोर आएगा हमारा ऐप के अंदर स्टोर से। लोअर में ही एक्सपोर्ट किया था ना, एक बार चेक कर लें। हाँ जी, लोअर में किया था। तो प्रोवाइडर आ गया है और स्टोर आ गया। अब इसको यूज़ कैसे करना है, एक लाइन का सिंटैक्स है। देखिए मुझे कोई स्ट्रिक्ट मोड में इसको लाने का कोई शौक है नहीं, आपको मन करे करिए। मैं यहीं पे डायरेक्टली रैप कर देता हूँ। ये रहे प्रोवाइडर, और इस प्रोवाइडर को यहाँ पे भी ले आइए। ये लीजिए रिया, ये लीजिए प्रोवाइडर, बस। लेकिन वो कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी अप्लाई होता है कॉन्टेक्स्ट एपीआई कि उसको वैल्यू चाहिए। अब बस इतना सा अंतर है कि हम इसको वैल्यू ना बोल के यहाँ पे स्टोर बोलते हैं प्रॉप को, और क्योंकि हमने उसकी वैल्यू को भी स्टोर बोला, जो एक्चुअली हमारे स्टोर का नाम है वो भी स्टोर है, तो बस इतना सा काम है। तो एक बार ये हो गया तो अब आप देखोगे कि हाँ अजीब सा दिख रहा है, थोड़ा थोड़ा ठीक कर लेते हैं इसको इमीडिएट बेसिस पे। ज़्यादा तो नहीं करेंगे बट ठीक है, थोड़ा तो B G dash grey five hundred भी चलेगा, ठीक है, थोड़ा तो आसान है एक्चुअली देखने में। तो देखिए हेलो वर्ल्ड हमारा आ गया है यहाँ पे। टू डूज करते हैं तो लर्न रिडक्स और इसको ऐड करके देखते हैं तो हमारा रिडक्स ऐड हो गया है। अच्छा, हेलो वर्ल्ड को डिलीट करते हैं, ठीक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है कि एक बार में चल रहा है, <laughs> यूजुअली Code कभी एक बार में नहीं चलता है। ठीक है, और इसके अंदर लिखते हैं चाय, और इस बार तो रिडक्स हो गया है, चाय और रिडक्स, तो ये हमने ऐड कर लिया। अच्छा, अब इंटरेस्टिंग बात क्या है, सबसे ज़रूरी बात वो ये है कि राइट क्लिक करिए और आपके रिडक्स डेव टूल्स हैं यहाँ पे। आप जहाँ पे आपका मन करे आप ओपन करिए, आप चाहें तो इसको इंस्पेक्ट में भी ऑटोमेटिकली आ जाता है। इंस्पेक्ट पे क्लिक करिए और सबसे एंड में आपको दिखेगा, इनकेस नहीं दिखे तो आप ये क्लिक करके और इस पर रिडक्स पे जा सकते हैं। अब यहाँ पे है सारा का सारा मामला गजब। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ वरना कुछ भी नहीं दिखेगा। <laughs> कई बार जूम ज़्यादा करना पड़ता है जब आप ऑनलाइन क्लासेस वगैरह लेते हो तो दिखता नहीं है उसमें। आप फोर के में देखिएगा। अब देखिए सबसे इंटरेस्टिंग चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपके पास यहाँ पे स्टेट है, है ना। इसी के लिए हम कह रहे थे स्टोर और स्टेट जो हम कह रहे थे, ये स्टेट है आपके पास। सारा का सारा स्टेट का काम यहाँ पे दिखाई देता है। तो जैसे मैं इसको ओपन करता हूँ, देखिए हमारे पास ये जीरो वैल्यू है, ये फर्स्ट वैल्यू है, ये अपना नैनो आईडी है। तो आप देख रहे हैं नैनो आईडी किस तरह की आईडीज देता है, वो भी हमें दिखाई दे रही है, ठीक है, काफ़ी यूनिक है। और टेक्स्ट भी हमें मिल रहा है, इस तरह से और प्रॉपर्टीज़ होती तो और वैल्यूज़ भी मिल जाती, बट मैं देख पा रहा हूँ उसका पूरा का पूरा एक्सेस, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पे एक्शंस भी देख सकते हैं कि किस टाइप के एक्शंस है, पेलोड के अंदर क्या वैल्यू जा रही है, क्या आ रही है। तो टाइप क्या है, to do slash add to do. क्यों है ये? क्योंकि मैंने इंपोर्ट करा है वो एक्शन। और पेलोड क्या है, पेलोड चाय और रिडक्स, जो भी आपने वैल्यू लिखी वो पेलोड में अपने आप चली गई। तो इसलिए तो हम बोल रहे हैं वहाँ पे, ये जो हम यहाँ पे कर रहे हैं कि वैल्यूज़ में आते हैं हम हमारे फीचर्स के अंदर टू do में, तो जो मैंने कहा आपसे कि एक्चुअली में वैल्यूज़ कैसे लेनी है, एक्शन डॉट पेलोड, तो ये मैंने हवा में नहीं करा, ये एक्शन डॉट पेलोड यहाँ से वो वैल्यू हम ले रहे हैं, है ना। तो अब समझ में आया थोड़ा थोड़ा कहानी। अच्छा, अब देखिए इंटरेस्टिंग बात क्या है, आप इसमें ट्रेस भी कर सकते हो अगर आपको कुछ लगे कि कहाँ से वैल्यूज़ क्या हो रही है, कुछ प्रॉब्लम है, तो ये बड़ा स्टैक फ्रेम्स ना बहुत अच्छी बनाता है, ये डिबगिंग में बहुत हेल्प करता है, क्योंकि जैसे जैसे रिडक्स जाएगा ना और भी चीज़ें कॉम्प्लेक्स होती रहती हैं। अब जितना आपको javascript का नॉलेज उतना आपका और इन डेप्थ, क्योंकि ये फंक्शन अपने आप कॉल नहीं हो रहे हैं, इनको अप्लाई लगा के कॉल किया जा रहा है, आर्ग्यूमेंट्स पास किया जा रहा है। तो जितना मैंने आपको javascript में पढ़ाया था वो इसीलिए इन डेप्थ पढ़ाया था कि वहाँ पे सब चीज़ें यूज़ होती हैं। अब एक और चीज़, ये तो स्टेट हमारे पास है, लेकिन आप सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ क्या देखेंगे, ये एक स्टेट की बार, ये हाँ Redux toolkit में मिलता है। तो जैसे मैं इसको पीछे लेके जाऊंगा तो ये मुझे पूरा एक प्रोसेस बताता है कि कैसे टाइमलाइन चेंज हुई उस पूरी एप्लीकेशन की, क्या क्या उसके साथ इंटरेक्शन हुआ और किस इंटरेक्शन पे कितना उसका लॉग हुआ, मॉनिटर्स, उसका नेटवर्क कंडीशन क्या है, कौन सा वाला मेरा जो रिड्यूसर है वो ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है जब मैं डेटाबेस की रिक्वेस्ट ले रहा हूँ। ये सारा बड़ा इंटरेस्टिंग यहाँ पे मिलता है आपको। तो आप इसमें जाइए और सिंपल से देखिए कि पहले स्टेट मेरी ऐसी थी, उसके बाद एक ऐड टू do यहाँ पे आया तो इसके ऊपर जंप आप कर सकते हैं कि अच्छा ये हुआ, उसके बाद एक रिमूव टू do call हुआ, उसको भी आप जंप कर सकते हैं कि फिर मेरी एप्लीकेशन स्टेट में आई, फिर एक और ऐड टू do call हुआ, उसके ऊपर जंप करूंगा तो ये, और उस हर के दौरान आप ये स्टेट देख सकते हैं। अब लाइव टू एक्स आपको उसको रिप्ले करके देखना है, और भी बहुत ऑप्शंस हैं। एक्चुअली मैं सारे ऑप्शंस तो देखिए अभी डिस्कस करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, आ, लेकिन आप बहुत कुछ यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे जैसे आप क्लिक करेंगे एक एक वैल्यू अपने आप में ये एक बहुत बड़ा वीडियो बन सकता है। आ, अभी तो नहीं बनाएंगे, बट देख सकते हैं आप कैसे कैसे आपके एक्शंस कॉल हुए, एक्शन के अंदर एक की है, सिर्फ पेलोड आया, कितना और भी वैल्यूज़ आई, तो देखा तो काफ़ी कुछ जा सकता है। ये भी बता रहा है आपको react वीट है, कौन सा वाला क्या इंस्टेंस है, ट्वीट भी कर सकते हैं आप चाहे तो <laughs> और और भी सेटिंग्स आप चेंज कर सकते हैं, रिमोट कनेक्शंस लेना है, लोकल कस्टम सर्वर, और मतलब बहुत सारा है थीम वगैरह, स्टेट ट्री कैसे आपको देखना है। <laughs> तो हाँ मतलब मामला तो काफ़ी है, कॉम्प्लेक्स किया जा सकता है, करेंगे नहीं पर, ठीक है। ये परफॉर्मेंस वगैरह क्योंकि अपने आप में एक crash course बन सकता है क्रोम के ये जितने भी परफॉर्मेंस वगैरह नेटवर्क है, ये अपने आप में बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं। फ्री टाइम में ये मेरा सबसे बेस्ट टाइम पास है देखने का कि कौन सी यूट्यूब क्या क्या कर रहा है बिहाइंड द सीन, उसकी परफॉर्मेंस कैसे हो रही है। थोड़ा इंजीनियरिंग साइड में फन लेते हैं हम भी अपना, पर ठीक है, मज़ा आता है। चलिए अब आपका ये हो गया पूरा का पूरा। एक बार मैं आपको समरी दूंगा क्योंकि देखिए काफ़ी बड़ा वीडियो है ये। हाँ मेरा तो मन करता है कि फटाफट ख़त्म कर दो क्योंकि कई लोग क्या कमेंट ही नहीं करते, कुछ मोटिवेशन नहीं देते हैं, बट लास्ट वीडियो में आपने दिया था तो इसलिए एक समरी देना तो बनता है। हाँ नहीं भी करोगे तो भी मैं तो दूंगा अपना हंड्रेड परसेंट, ठीक है। <laughs> मुझे पता है बहुत लोग सपोर्ट कर रहे हैं अभी तो। तो चलिए अब आपको मैं बताता हूँ एक बार पूरी समरी की कहाँ से कैसे कहानी होती है। जिन्होंने नोट्स नहीं लिखे वो नोट्स लिखते जाइएगा और पॉज करते जाइएगा। देखिए Redux toolkit की हिस्ट्री पे तो हम नहीं जाएंगे, इतनी सी कहानी बस ये है कि Redux एक अलग चीज़ है और React Redux एक अलग चीज़ है। Redux कोर लाइब्रेरी है, React Redux उसका इम्प्लीमेंटेशन है वायरिंग करने के लिए ताकि Redux और React की आपस में बातचीत हो सके। अब Redux toolkit हम जब यूज़ करते हैं तब काफ़ी काम हमारे ऑटोमेटिकली हो चुके होते हैं। जो हमारी पुरानी कहावतें जिनको मैं बोलता हूँ कि never mutate your state, React जब भी पढ़ोगे ये सुनोगे, इन सब की मुझे Redux toolkit में ज़रूरत नहीं क्योंकि ये काम ऑटोमेटिकली होते हैं बिहाइंड द सीन. अभी हमने स्टेट में देखा, वो जो स्टेट थी ना कि हर बार आपको एक पूरा रिप्ले दिख रहा है, वही रीज़न है। ये पहले मैनुअली करना पड़ता था, अब नहीं करना पड़ता, ठीक है। तो अब सबसे पहले स्टार्ट कहाँ से करते हैं? स्टार्ट हमेशा करते हैं स्टोर बनाने से। अब एक एप्लीकेशन का यूजुअली एक ही स्टोर होता है, लेकिन लेकिन मैंने एक ऐसी एप्लीकेशन भी देखी है आ, मेरे एलसीओ स्टार्टअप में, जहाँ पे हमने एक्चुअली में दो स्टोर रखे थे। बिल्कुल अगेंस्ट है, बिल्कुल अगेंस्ट है, लेकिन हमारी एप्लीकेशन इतनी बड़ी थी, मिलियंस में यूजर थे कि हमें ऐसा करना पड़ा। तो एक्सेप्शन सब जगह है, अच्छी प्रैक्टिस नहीं थी, हमने भी इवेंचुअली जाके एक ही स्टोर करा, बट ज़रूरत थी वहाँ पे। तो हंड्रेड परसेंट केस में इंटरव्यू में कभी मत बोलना है, वरना कहोगे अरे क्या बात कर रहे हो। तो हर एक एप्लीकेशन का एक ही स्टोर होता है जिसको बोला जाता है सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ। अभी हमने देखा उसके अंदर कि क्या क्या चाहिए, कुछ नहीं, एक कॉन्फ़िगर स्टोर चाहिए जिससे आपका स्टोर कॉन्फ़िगर हो जाता है, जिसके अंदर ऑब्जेक्ट है। अभी हमारे पास एक ही की वैल्यू प्रॉपर्टी है, मल्टीपल भी हो सकती है, आगे जाके देखेंगे। लेकिन अब नेक्स्ट स्टेप, क्योंकि आपको इसके अंदर सारे रिड्यूसर इंट्रोड्यूस करना है, क्योंकि स्टोर के अंदर जब भी वैल्यू अपडेट होगी वो हर तरह से वैल्यू अपडेट नहीं लेता है, कभी नहीं लेता है। ये डेटा फ्लो ही नहीं है। फ्लक्स में बताया था ना डेटा फ्लो, तो डेटा फ्लो ही नहीं है। डेटा फ्लो के लिए उसको अवेयरनेस चाहिए कि मुझे बताओ कि सारे रिड्यूसर कहाँ पे हैं, तो इसके लिए इसको रिड्यूसर बताने पड़ेंगे। अब रिड्यूसर तो बनाया नहीं है, तो इसलिए मैं गया फीचर के अंदर टू डू के अंदर टू डू स्लाइस. अब ये थोड़ा सा सिंटैक्स है डॉक्यूमेंटेशन में कि हम फीचर्स को स्लाइस बोलते हैं। आपका मन करे बोलिए, मन करे मत बोलिए। आपका मन करे इसको सुपरमैन बोलना है तो सुपरमैन बोलो, कोई नहीं रोक रहा, ठीक है।
तो हमें बनानी है स्लाइस। स्लाइस के लिए एक मेथड दिया हुआ है क्रिएट स्लाइस, बस इतना सा काम है। तो हमें स्लाइस बनाने के लिए क्या चाहिए, तीन चीज़ें चाहिए होती है मेजरली। एक आपका नेम चाहिए होता है, एक उसकी इनिशियल स्टेट और एक रिड्यूसर्स की पूरी लिस्ट चाहिए होती है जो जो काम करने वाले हो। तो सबसे पहले इनिशियल स्टेट बनाए कि बाय डिफॉल्ट कैसा होना चाहिए। हो सकता है टू डू एक एम्प्टी एरे हो बाय डिफॉल्ट, जैसे यूज स्टेट में करते हैं, कुछ तो स्टेट होगी ना, वेरिएबल के अंदर कुछ तो डालोगे ही, नंबर डालोगे, आईडी डाल, कुछ तो करोगे ना, उसके अंदर ऑब्जेक्ट लोगे, एरे लोगे, कोई डेटा स्ट्रक्चर तो लोगे लोगे। तो हमने डेटा स्ट्रक्चर यहाँ पे लिया है एरे। उसके बाद क्या था, बस नेम दिया टू डू, क्योंकि टू डू ही दिख रहा था। अब यहाँ पे जाके देखोगे तो ये टू डू ही तो दिख रहा है हमें यहाँ पे। आ, ये देखिए, हम जाते हैं इसके अंदर, Redux के अंदर, और हमारा जो काफ़ी वैल्यूज़ चेंज हो गई है, एक्शंस में जाते हैं, काफ़ी जूम इन हो गया है ये तो, ठीक है जी। तो ये रहा हमारा टू डूज, और इसका नाम जो है एक्चुअली में इनिट स्टेट का, ओके, ये रहे हमारे, हम्म, कहाँ पे चली गई वैल्यूज़, थोड़ा सा इसको रीसेट करना पड़ेगा। हाँ जी, ये रही वैल्यूज़। तो ये जो हमारा स्टेट है इसके अंदर इस टू डूज़ को बोल रहे हैं, तो इस पूरे का नाम एक्चुअली में अभी हमारे पास टू डू है, तो आगे जाके भी आप देखोगे और भी मल्टीपल होगी तो मैं बताऊंगा। अच्छा, तो वापस आते हैं। तो नाम दिया हमने उसको to do, initial state value हमने दे दी, और उसके बाद दिया हमने रिड्यूसर्स, जो कि एक ऑब्जेक्ट है। उस ऑब्जेक्ट के अंदर जितनी चाहे आप की फंक्शन पेयर्स डाल सकते हो, की वैल्यू की फंक्शन, ठीक है। तो ऐड टू डू. अब हो सकता है आपको ये फंक्शन यहाँ लिखना अच्छा नहीं लगे, कहीं आगे जाके हम जब कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट बनाएंगे तो इन फंक्शंस को हम एक सेपरेट फाइल में लिखेंगे, इंपोर्ट करके लाएंगे और यहाँ पे नाम लिख देंगे। ये तो कोई बड़ा काम है नहीं, <laughs> कहीं पे भी लिखो उनको। दो चीज़ों का एक्सेस आपको मिलता है यहाँ पे, एक स्टेट मिलता है और एक एक्शन मिलता है। स्टेट के अंदर आपको updated state value in the store मिलती है, और एक्शन के अंदर आपको क्या मिलता है, एक्शन डॉट पेलोड। काफ़ी और भी चीज़ें मिलती है, लेकिन एक्शन डॉट पेलोड अभी हमारे लिए इतना काफ़ी है। तो कुछ नहीं, एक टू डू बनाया और एक्शन पेलोड में से टू डू की वैल्यू निकाल ली, जो भी टेक्स्ट था। आईडी मैंने नैनो आईडी से बना ली। अब मुझे पता है स्टेट का एक्सेस है ही, तो स्टेट के अंदर पुश कर दो। हाँ, पहले क्या होता था, पहले ऐसे नहीं होता था। पहले स्टेट से मैं सारे के सारे एरेज निकालता, उनको स्प्रेड करता, फिर अपनी वैल्यू डालता और फिर मैं करता। कॉन्टेक्स्ट एपीआई में मैं ऐसे ही करता हूँ, क्योंकि वहाँ पे स्टेट प्रिजर्व नहीं रहती, यहाँ पे प्रिजर्व रहती है, मुझे कुछ नहीं करना। तो देखा वहाँ पे जो प्रॉब्लम हो रही थी ना, डॉट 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 लगा, वो यहाँ पे कुछ नहीं है, यहाँ सीधा बस लिखो, इसलिए अच्छा लगता है। तो मैंने लगाया है add to do, remove to do. अब अपडेट वाली फंक्शनलिटी आप करोगे, हाँ जी, ठीक है। सबसे ईजी क्या रहेगा अपडेट करने के लिए? अपडेट करने के लिए सबसे ईजी रहेगा कि यहाँ पे एक बटन लगाओ, जैसे अपडेट करना है वो ऑटोमेटिकली लोड हो जाए यहाँ पे, और फिर ये ऐड की जगह हो जाए अपडेट। हाँ, ये बड़ा अच्छा फंक्शनैलिटी, जिसकी भी हो जाए वो Discord पे पहुंच जाना, और Discord का आपको लिंक पता ही है, Hitesh dot A I slash Discord, पहुंच जाना। ठीक है, अब हमें क्या करना है, एक्सपोर्ट करना है। एक्सपोर्ट में हमें क्या चाहिए होता है, एक तो इंडिविजुअल फंक्शनैलिटी। अगर यहाँ पे 10 आपके रिड्यूसर्स हैं तो 10 रिड्यूसर्स एक्सपोर्ट करने पड़ेंगे, क्योंकि आपको नहीं पता कौन से कंपोनेंट में कौन सा वाला रिड्यूसर यूज़ हो जाए, इसीलिए तो लिखते हैं। और एक चाहिए आपको सारे रिड्यूसर का एक मेन सोर्स एक्सपोर्ट करना। ये मेन सोर्स इसलिए एक्सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि हमें इसको काम में लेना है अपने स्टेट के अंदर, अपने स्टोर के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले मैं भाग के गया अपने स्टोर के और उसको बोला कि देखिए जी ये है रिड्यूसर की लिस्ट। वो बोला ठीक है जी, और यहाँ पे सारा काम हो ही चुका था। तो अब बस कुछ नहीं करना था, अपने कंपोनेंट्स में जाना था। कंपोनेंट्स में दो चीज़ें थी कि वैल्यूज़ लेनी है या भेजनी है। अब ऐड टू do के अंदर वैल्यू भेजनी है, तो ठीक है। भेजने के लिए मेरे पास है डिस्पैच, डिस्पैच कर दो, कोरियर डिस्पैच करते हो, याद रखना कोरियर डिस्पैच करते हैं। तो आपने डिस्पैच करी और आपके पास क्या है, जब भी डिस्पैच करनी है तो कुछ नहीं, ये मेथड ही तो है। हाँ मेथड ही है। इस डिस्पैच के अंदर जो भी आपका रिड्यूसर है, हाँ रिड्यूसर इंपोर्ट करना मत भूलना, तो आपने रिड्यूसर इंपोर्ट किया और डिस्पैच के थ्रू उस रिड्यूसर को भेज दिया, ठीक है। ओके, तो ये वाला काम आपके पास हो गया है। ये जो बाकी सब हमने किया वो सब कुछ खास नहीं था एक्चुअली। में लाइन नंबर एट और लाइन नंबर ट्वेल्व समझने लायक ये दो ही था, लेकिन जो पूरा सर्कस किया है इन दो लाइनों को समझने के लिए ही किया है। तो ये बड़ा बेसिक था, डिस्पैच समझ में आ गया। अब वैल्यूज़ लेनी कैसे है, लेने के लिए तो बहुत आसान है, आपके पास सेलेक्टर है, वैल्यूज़ सेलेक्ट कर लो। तो ये हमने सेलेक्ट किया, सेलेक्ट के अंदर बस थोड़ा सा सिंटैक्स ही डिफरेंट था, है ये भी मेथड ही यूज डिस्पैच की तरह, पर क्योंकि वैल्यू सेलेक्ट करनी है तो कहीं से तो सेलेक्ट करोगे ना, हवा में थोड़ी ना सेलेक्ट हो जाएगी, डिस्पैच में तो भेजना है, भेजते टाइम तो कुछ भी भेजो, क्या दिक्कत है, आपका संभाल लेगा स्टेट जो भी है स्टोर। लेकिन वैल्यूज़ लेनी है तो स्टेट का एक्सेस चाहिएगा, तो आपको यहाँ पे उसके जो कॉल बैक होता है उसके अंदर आपको एक्सेस मिलता है और उसके अंदर से जो भी पिक करना है वो पिक कर लो। अब हो सकता है स्टेट के अंदर आपके पास टू डूज हो, ऑथ हो, प्रोडक्ट्स हो, कैटेगरीज हो, आगे जाके बहुत बड़े बड़े स्टोर्स बनते हैं आपके पास, तो उसमें काफ़ी वैल्यूज़ होती रहती है। तो आपको जो भी चाहिए वो पर्टिकुलरली पिक करके वेरिएबल में ले लो। अब वेरिएबल में आ गई एक बार वैल्यू, उसके बाद तो प्योर javascript है, उसके बाद कोई Redux ना कोई react, हमारी क्लासिक वनीला javascript लगाओ अपने लूप्स मैप वगैरह जो आपको लगाने हैं और वैल्यूज़ को डिस्प्ले कर दो। अब हमने यहाँ देखा कि यार एक काम करते हैं, एक रिमूव टू do भी कर लेते हैं। अब रिमूव टू do करा तो रिमूव टू do क्या है, एक्शन लेना है, है ना, कुछ वैल्यूज़ भेजनी है। भेजते टाइम क्या होगा, यूज डिस्पैच यूज़ होगा। यूज डिस्पैच यूज़ होके क्या होगा, आपको आईडी भेजनी पड़ेगी। तो जब लूप लगा ही रहे हैं, एक एक इंडिविजुअल एक्सेस है ही हमारे पास, की में भी तो डाल ही रहे हैं, तो उसमें भी दे ही देंगे। तो यहाँ पे एक्चुअली में हमारा होता है काम ख़त्म। अब क्या करना पड़ेगा, अब इसको पुश भी तो करना पड़ेगा, वरना आपको कैसे मिलेगा सारा का सारा Code. फिर आप कहोगे सर Code ही नहीं दिया। अरे सर तो सब दे रहे हैं, आप ही शेयर नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो Redux toolkit प्रोजेक्ट, और लोग कहते हैं कि टू do बड़ा बेसिक होता है, कभी आइए मिलिए हमसे, टू do basic होता है तो ठीक है। अरे स्टेज ही नहीं करा वापस से, ठीक है, स्टेज कर देते हैं, कमिट कर देते हैं और पुश कर देते हैं। ओके जी, चलिए ये तो काम हो गया आपका और बड़े अच्छे से हो गया। तो जितना अच्छे से, एक बात और मैं आपको बता दूं, Redux से मैंने अच्छे अच्छे लोगों को भागते हुए देखा है, बहुत दूर तक भागते हुए देखा है, और Redux toolkit तो हवा भी नहीं लग रही है। जितने अच्छे से आपको समझ में आ गया है ना यहाँ पे, उतना Redux ईजी नहीं है, कॉम्प्लेक्स है, लेकिन जिस तरह से फ्लो बनाया गया था इस पूरे एग्जाम्पल का वो बहुत इंटरेस्टिंग है। हमें भी काफ़ी दिन लगे, दिन नहीं वीक्स लगे थे इस फ्लो को बनाने के लिए। और जब पहली बार क्लास में डिलीवर किया था उसी दिन स्टूडेंट्स फ़ैन हो गए थे कि ये है असली का। हाँ, बहुत टाइम लगा लेकिन मज़ा आया। जब लोगों को अच्छे से चीज़ समझ में आ जाती है ना, तब असली दिल खुश होता है कि हाँ अभी डिलीवर हुआ है, क्योंकि कॉम्प्लेक्स तो कोई भी बना देता है, चीज़ें हैं ऑलरेडी कॉम्प्लेक्स, उनको आसान बनाने के लिए मेहनत लगती है। सपोर्ट बनाए रखिएगा, टारगेट पूरा कीजिएगा। इस कमेंट के अंदर भी, इस कमेंट सेक्शन के अंदर भी टारगेट बढ़ा दें थोड़ा। अभी तक अगर देख रहे हो तो हज़ार कमेंट्स तो देखिए, Redux वाला वीडियो है, काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, हज़ार कमेंट्स तो कर ही देना, दोस्तों से करवा देना, अलग अकाउंट से कर देना, पर हज़ार कंप्लीट कर देना। चलिए हज़ार कंप्लीट होंगे उसके बाद ही नया वीडियो डालूंगा अब तो मैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के अंदर।